So hi everyone, welcome back to P W channel of I I T JAM and C S I R NET. आज हम उद्गम सीरीज के सीक्वेंस में अपना लेक्चर नंबर फोर स्टार्ट करने जा रहे हैं ऑफ केमिकल थर्मोडायनेमिक्स। अभी तक हमने थ्री लेक्चर्स कंप्लीट कर लिए हैं, जहां पे फर्स्ट लेक्चर में in the very first lecture I have talked about relation and equation की थर्मोडायनेमिक्स का एक बहुत important topic, that means relation and equation. वहां से क्वेश्चन किस तरीके से आते हैं, कंसेप्ट को कैसे समझ सकते हो आप लोग, वो हमने बात की थी, राइट। सेकेंड लेक्चर में मैंने आपसे बात की थी about different processes that are present in this chemical thermodynamics, that means adiabatic, isothermal, isochoric और आइसोबैरिक प्रोसेस के बारे में, right. In the third lecture मैंने आपसे बात की थी अबाउट कार्नोट साइकिल और जूल थॉम्सन कोफिशिएंट और जूल थॉम्सन एक्सपेरिमेंट क्या होता है, कैसे होता है, बहुत सारे उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी हम लोगों ने डन किए थे, राइट। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स अभी तक हम ओवर कर चुके हैं और इसी सीक्वेंस में आज हम अपना फोर्थ लेक्चर स्टार्ट करने जा रहे हैं, जहां पे हम बात करेंगे about Clausius Clapeyron equation, right. यहाँ से वैसे ये पार्ट आपको फेज इक्विलिब्रियम में भी पढ़ने को मिलता है और कहीं कहीं इसे हम थर्मोडायनेमिक्स में भी पढ़ते हैं। तो जैसे कि C S I R NET की अगर बात करती हूँ तो यहाँ पे आप इस चीज़ को बेटर रखते हैं कहाँ पे, थर्मोडायनेमिक्स में, क्योंकि फेज इक्विलिब्रियम हम पढ़े ना पढ़े लेकिन ये पोर्शन हम एक इंक्लूडेड रखते हैं थर्मोडायनेमिक्स में कि यहाँ पे हम इसे कंप्लीट मान के और मतलब पढ़ते हैं, यहाँ पे हम इसे ओवर करते हैं, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करती हूँ कि आज हम कहाँ से क्या पढ़ने वाले हैं। If I talk about today's target, तो मैं ये बोलूँगी कि आज हम पढ़ने जा रहे हैं भाई clausius clapeyron equation और फिर इसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखेंगे कि C S I R NET हो गया आपका या फिर गेट हो गया, यहाँ पे किस तरीके से क्वेश्चन पूछे गए हैं। यहाँ से अगर क्वेश्चन आता है ना तो काफ़ी हमें कॉम्प्लेक्स भी लग सकता है, राइट। यहाँ से जो क्वेश्चन आते हैं इक्वेशन बेस्ड क्वेश्चन होते हैं, डायरेक्ट आपके न्यूमेरिकल सॉर्ट ऑफ क्वेश्चन आते हैं जो आपको डिफिकल्ट भी लग सकते हैं। तो कोशिश रहेगी आपको बहुत बेहतरीन तरीके से समझाने की और फिर आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पे जाने की कि वहाँ से आपको मैं समझाऊंगी क्वेश्चंस कैसे आप इजीली रिजॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। चलिए विदाउट वेस्टिंग फर्दर टाइम इसे स्टार्ट करते हैं और अपना टॉपिक लेते हैं, that means Clausius Clapeyron equation का क्या बताता है ये इक्वेशन आपको, ठीक है। ये इक्वेशन आपको क्या बताता है, किस बारे में होता है, चलिए वो सुनते हैं। सुनना, देखो दो वर्ड आते हैं क्लॉशियस और एक आता है clausius clapeyron equation, right. दोनों कैसे अलग हैं, दोनों किस तरीके से हैं, ऐसे कहते हैं जैसे आपके सबसे पहले आती है आपकी clapeyron equation, उसके बाद में उसकी इंटीग्रेटेड फॉर्म आप कहलाते हो, उसको आप कहते हो clausius clapeyron equation, ठीक है। अब सुनना, ये दोनों बेस्ड किस पे हैं, तो ये दोनों के दोनों ना बेस्ड होते हैं आपके फेज ट्रांजिशन पे। ये दोनों किस पे बेस्ड होते हैं, फेज ट्रांजिशन पे बेस्ड होते हैं। एक्चुअली जो आपका फेज ट्रांसफॉर्मेशन होता है ये दोनों के दोनों उस पे बेस्ड होते हैं। सुनना, देखो जब भी आप फेज चेंज कर रहे हो, फॉर एग्जाम्पल आप सॉलिड से, सपोज आप सॉलिड से लिक्विड में जा रहे हो, मैंने बोला सॉलिड से आप लिक्विड में जा रहे हो और इधर आप लिक्विड से गैस में जा रहे हो, इन सभी फेज ट्रांसफॉर्मेशंस के लिए, इन सभी फेज ट्रांसफॉर्मेशन के लिए दो प्रोसेस होते हैं, दो टाइप हो सकते हैं। पहला होता है कि जो आप ये फेज चेंज कर रहे हो ये रिवर्सिबल फेज भी हो सकता है, ये इरिवर्सिबल फेज ट्रांजिशन भी हो सकता है। अब सुनना, अभी हम उस चीज़ पे नहीं जा रहे, लेकिन एक बात फॉर श्योर है कि जब भी आपका फेज ट्रांजिशन होगा, जब भी आप सॉलिड से लिक्विड में जाएंगे, तो ये जो प्रोसेस है ना, ये जो कन्वर्जन है, ये आप तभी कर पाएंगे जब आपके पास में प्रेशर, जब आपके पास में प्रेशर प्रेशर एंड टेम्परेचर क्या रहते हैं, कांस्टेंट रहते हैं। क्या रहते हैं, कांस्टेंट रहते हैं, राइट। आप सुनना, देखो हमने बोला किसी भी आपको फेज ट्रांजिशन में जाना है, that means आपको सॉलिड से लिक्विड का केस या लिक्विड से गैस का केस या फिर आपका सॉलिड से डायरेक्ट गैस का केस, that means sublimation, आप किसी के लिए भी कोई से भी केस के लिए जा रहे हो, यहाँ पे कोई भी फेज ट्रांजिशन में आप देख रहे हो, तो उसमें दो कंडीशंस बोली हमने कि टेम्परेचर और प्रेशर कैसे रहते हैं, फिक्स्ड रहते हैं। इस फिक्स्ड का मतलब क्या है एक्चुअली कि सपोज let suppose आप सॉलिड से लिक्विड में जा रहे हो, राइट, तो ये जो कन्वर्जन होगा इसे आप क्या बोलोगे, मैंने इसको बोला let suppose इसको फ्यूजन बोला। अब ये फ्यूजन जो है, ये जो ट्रांजिशन है, ये कब हो पाएगा, तो बोला एक फिक्स टेम्परेचर और प्रेशर की कंडीशन पे हो पाएगा कि टेम्परेचर जो है आपका वो जीरो डिग्री सेल्सियस हो गया और जो प्रेशर है आपका वो वन एटीएम हो गया, that means two seventy three kelvin and one A T M pressure condition हो गई, जिस पे आप बोल पाओगे कि ये सॉलिड जो है वो लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगा। लेकिन अगर क्या होगा, मैंने बोला कि टेम्परेचर की कंडीशन अगर कुछ और हुई तो फिर रेस्पेक्टिव जो प्रेशर है उसकी कंडीशन भी कुछ और होगी। That means अगर आपका टेम्परेचर वेरी करता है तो साथ साथ प्रेशर वेरी करेगा, या ऐसे बोलूं जैसे जैसे आपने प्रेशर की वैल्यू चेंज करी तो रिस्पेक्टिव टेम्परेचर की भी कुछ और वैल्यू निकल के आएगी जिस पे ये आपका ट्रांजिशन आपको देखने को मिलेगा, राइट। तो यहाँ से बात आती है कि ये जो वेरिएशन मैंने बोला है ना कि आपका प्रेशर का variation with respect to temperature, या मैं बोलूँ टेम्परेचर का variation with respect to pressure, इस चीज़ को ही एक्सप्लेन किया था clapeyron ने, जिसको हम पढ़ते हैं clapeyron equation में, राइट। चलिए तो इसको एक बार नेक्स्ट में लेते हैं। ऐसे समझना, let suppose कि आपने बोला सॉलिड से आप कहाँ पे गए, लिक्विड में गए, ठीक है, आपका सॉलिड से लिक्विड में कन्वर्जन हो रहा है। अब इसको देखो ऐसे समझना, मैंने बोला इसके लिए ना स्पेसिफिक कंडीशंस चाहिए हमें कि टेम्परेचर रहना चाहिए two seventy three kelvin, pressure रहना चाहिए वन एटीएम, ठीक है। इसको थोड़ा डिस्टेंस में लिखती हूँ, देखना। मैंने बोला आप सॉलिड से लिक्विड में जा रहे हैं, जब ये रिवर ये ये फेज ट्रांजिशन होगा तो मैंने बोला टेम्परेचर की condition two seventy three kelvin one A T M रहना चाहिए। सिमिलरली इधर भी two seventy three kelvin and one A T M condition रहनी चाहिए टेम्परेचर एंड प्रेशर की। तब आप इसे कह सकते हैं yes it is reversible phase transition. क्या बोल सकते हैं इसे आप, जब ये स्पेसिफिक कंडीशन रहती है, लाइक like अगर आप मेल्टिंग की बात करते हैं, मतलब फ्यूजन की बात करते हैं, सॉलिड से लिक्विड की कन्वर्जन की बात करते हैं, तो जो प्रेशर और जो टेम्परेचर की स्पेसिफिक कंडीशन होती है जिसपे ये कन्वर्जन होता है एक्चुअली, अगर वही कंडीशंस हैं वही कंडीशंस प्रोवाइडेड हैं, तो यस आप इसे बोलेंगे, ये फिर क्या है, इसे बोला जाएगा yet yes it is reversible phase transition. क्या बोलेंगे इसे आप? Yes it is reversible phase transition. ठीक है, अब समझना देखो, और अगर प्रेशर टेम्परेचर की कंडीशंस, अगर प्रेशर की सपोज मैं कंडीशन बदल दूं तो यस रेस्पेक्टिव आपके टेम्परेचर की भी कंडीशन बदल के आएगी। It means the change in pressure with respect to temperature, ये जो वेरिएशन आ रहा है ना, प्रेशर का variation with respect to temperature, कि कितना हम प्रेशर जब चेंज कर रहे हैं टेम्परेचर कैसे वेरी कर रहा है, इसी चीज को clapeyron ने एक्सप्लेन किया था और इसे हम बोलते हैं clapeyron equation. आगे लिखिए, इसे हम बोलते हैं clapeyron, इसे हम बोलते हैं clapeyron equation, राइट। तो एक्चुअली clapeyron equation है क्या, नोट करिएगा, इसमें लिखिए the variation the variation variation of pressure pressure with respect with respect to temperature, ठीक है, कि प्रेशर आपका कैसे वेरी कर रहा है विद रिस्पेक्ट टू टेम्परेचर, इस चीज़ को आप एक्सप्लेन करते हैं del P by del T से। That means आप कहीं अगर वैल्यू निकालते हैं इस वेरिएशन की, तो ये वेरिएशन आपको clapeyron equation से निकालने में आता है। ये चीज़ आपको यहाँ से एक्चुअली समझ में आती है। ये वेरिएशन किसने समझाया था? clapeyron equation से, इक्वेशन ने समझाया था। अभी तक मैंने ना इंटीग्रेशन किया है ना कुछ किया है, simple I have told you कि ये जो वेरिएशन प्रेशर का है विद रिस्पेक्ट टू टेम्परेचर, इसको आप clapeyron equation कहते हैं। ये इक्वेशन तो अभी तक दिख नहीं रही, अब समझना देखो इसके बाद में अगर मैं आपसे एक बात बोलती हूँ कि लेट सपोज इसको आपने ऐसे लिखा कि del P by del T, right. अब एक बात समझना, मेरे प्रीवियस लेक्चर्स में मैंने आपको एक बात समझाई थी कि मैंने आपको आपकी थर्मोडायनेमिक जो फंडामेंटल थर्मोडायनेमिक इक्वेशंस थी वो आपको मैंने मेरी ट्रिक से लिखनी सिखाई थी, राइट। एक बार मुझे उसकी नीड होगी तो मैं उसको दोबारा से एक बार लिखती हूँ यहाँ पे, समझना देखो। नेक्स्ट में लेते हैं इसे। मैंने आपको ये इस तरीके से समझाया था कि आपको सिर्फ पहली वाली इक्वेशन याद रखने की नीड है, बाकी आपको कुछ नहीं है। तो मैंने बोला U H A and G, मैंने ये इक्वेशंस लिखी मेरी, ठीक है। अब सुनना देखो, यहाँ से मैंने आपको एक चीज़ बोली थी फर्स्ट लेक्चर में कि T D S minus P D V, आपको सिर्फ ये याद रखना है, राइट। इस साइड में क्या चलेगा, P D V, V D P, फिर चलेगा P D V, फिर चलेगा V D P, right. और इधर चलेगा T D S, T D S in first two, और नेक्स्ट में चलेगा S D T, S D T, right. और जैसे ही हम इस टी डी एस को एस डी टी में कन्वर्ट करेंगे तो साइन चेंज हो जाएगा, राइट। यही चीज़ें मैंने समझाई थी कि जैसे पी डी वी को वी डी पी किया आपने, साइन यहाँ पे चेंज हो गया। सिमिलरली टी डी एस का एस डी टी हुआ तो साइन चेंज हो गया। यहाँ से मैं क्या कहना चाहती हूँ वो सुनना। अभी आपने पीछे ना एक बात लिखी है, आपने लिखा है डेल पी, आपने लिखा है del P by del T. मुझे एक बात बताओ, अगर मुझे इसको कुछ और लिखना हो तो मैं क्या लिखूंगी, सुनना देखो। अगर देखा जाए, नोटिस करा जाए तो ये del P by del T actually लिखा कहाँ से होगा, देखना जरा।
अगर मैं आपको बोलती हूँ कि पास वाला पास वाले के साथ, दूर वाला दूर वाले के साथ लिखा जा सकता है, जैसे कि मैंने आपको मैक्सवेल के रिलेशन भी लिखने सिखाए थे, तभी भी यही चीज़ बोली थी कि जब भी आपके पास में कोई इक्वेशन होती है, let suppose मैं इसको कंसिडर कर रही हूँ इस पर्टिकुलर इक्वेशन को, तो मैंने बोला जैसे ही आप इस इक्वेशन को देखते हैं ना, तो इक्वेशन में आपको एक बात देखने को मिलती है कि पास वाले को पास वाले के साथ में वेरिएशन, इसका वेरिएशन दिखा सकते हैं, तो दूर वाले को दूर वाले के साथ, that means यहाँ पे माइनस है, यहाँ माइनस लगा दूँ, राइट, इक्वल्स टू में इसके आगे माइनस है, माइनस लगा के इसका वेरिएशन वॉल्यूम के साथ में ऐसे दिखा सकती हूँ, माइनस से माइनस कैंसिल, राइट। तो मैं एक बात बोलूंगी, ये जो निकल के आया ना, ये आपकी बड़ी काम की चीज़ है। कैसे? ये जो चीज़ निकल के आई है ये हमारी बड़ी यूजफुल है। अभी variation of pressure with respect to temperature को हम दिखा सकते हैं variation of entropy with respect to volume. That means मैं यहाँ पे जाके एक बात लिख सकती हूँ कि ये जो मैंने चीज़ लिखी है ना, एक्चुअली मैं इसको इसके एक्चुअली मैं इसको एक सेकेंड मैं इसको इसके इक्वल लिख सकती हूँ कि del S by del V। बताइए भाई, ये बात समझ में आपको मैंने कैसे लिखी कि ये चीज़ हम अगर बोल सकते हैं तो इसको आप किससे इक्वेट कर सकते हो, तो मैंने आपको समझाया जैसे आपने मैक्सवेल के रिलेशन इक्वेट करके लिखे थे कि पास वाला पास वाले के साथ, दूर वाला दूर वाले के साथ वेरिएशन आप दिखा सकते हैं। वेरी सिमिलरली यहाँ से बोल सकती हूँ del P by del T will be equals to del S by del S by del V, right. अभी एक बात समझना, हमें ना एक बात आती है, सुनना देखो यहाँ लेते हैं इसे, हमें ना एक बात समझ में आती है कि एंट्रोपी जो होती है ना, एंट्रोपी उसको आप पता है क्या लिखते हो, उसको आप वेरिएशन, उसको आप इस तरीके से लिखते हो कि डेल एस इक्वल्स टू आप लिख सकते हो D Q by T, right. इस तरीके से आप शो कर सकते हो। ये एंट्रोपी का वेरी जनरल फॉर्मूला है जो आप लिख सकते हो, है ना। अब समझना देखो इसके बाद एक बात, मैंने बोला एंट्रोपी को जब हम फेज ट्रांजिशंस पढ़ते हैं तो एंथैल्पी बोलते हैं कि कांस्टेंट प्रेशर पे, जैसे कि आप एक बात समझते हो जब फेज ट्रांजिशन होते हैं तो वो कांस्टेंट प्रेशर और कांस्टेंट टेम्परेचर पे होते हैं, एकदम ठीक बात है, राइट। तो अभी इसी से रिलेट करके मैं एक बात बोलती हूँ, सपोज करो आप सॉलिड से लिक्विड में जा रहे हो, सपोज आप सॉलिड से लिक्विड में जा रहे हो, आप इसका वेरिएशन देख रहे हो, कांस्टेंट प्रेशर पे प्रोवाइडेड जो आपकी ये है हीट है, इसको आप क्या बोलोगे, तो मैंने बोला फिर वो हीट ऑफ फ्यूजन कहलाएगी। That means enthalpy तो हम बोला करते थे कि एंथैल्पी कब आती है, तो कांस्टेंट प्रेशर पे प्रोवाइड करी गई हीट को आप एंथैल्पी बोलते थे, राइट। तो मैंने इस क्यू को एंथैल्पी तो लिख दिया, बट पर्टिकुलर इस कन्वर्जन के लिए ये कौन सा है, तो मैंने बोला अगर ये फ्यूजन है तो मैं इसको क्या बोलूंगी, इसको डेल एच, इसको मैं यहाँ से डेल एच फ्यूजन लिख सकती हूँ। क्या लिख सकती हूँ, डेल्टा एच फ्यूजन लिख सकती हूँ, किसकी जगह, इस डी क्यू की जगह। तो इसी बात से मैं यहाँ पे आके क्या लिख सकती हूँ कि जहाँ पे del S by del S आपने लिख रखा है ना, उसकी जगह पे मैं यहाँ पे लिख सकती हूँ डेल एच अपॉन में टी, और ये डेल we तो चल ही रहा है तो मैंने लिख दिया डेल we, right. इस तरीके से मैंने आपको एक बात समझाई कि आप इस वेरिएशन को, कि ये जो प्रेशर का वेरिएशन है टेम्परेचर के साथ में, इसको इसके इक्वल, इसको इसके इक्वल दिखा सकते हो कि इसको, इस पर्टिकुलर को हम इन तीनों के, मतलब इन दोनों के इक्वल में रख सकते हैं, ये तीनों ही आपस में इक्वेट कर सकते हैं। हमने बोला ये तीनों आपकी इक्वेट कर जाएंगी। अब इससे अल्टीमेटली मैम निकल क्या रहा है, राइट, इससे अल्टीमेटली आप बोल क्या सकते हो, तो वो समझना देखो इसके बाद में। चलिए इसको नेक्स्ट में लेते हैं, अब समझना देखो एक बार।
समझना देखो, यहाँ से मैं एक बात बोल सकती हूँ आपको कि अभी जो हमने पीछे लिखा ना, एक बार हम उसे वापस लिखते हैं। तो मैंने बोला variation of pressure with respect to temperature, इसको मैं variation of entropy with respect to volume बोल सकती हूँ। इसी चीज को मैं इस तरीके से भी लिख सकती हूँ, देखना, इसी चीज को मैं delta S by delta V भी लिख सकती हूँ, राइट। आगे सुनना, और अभी अभी ना मैंने इस चीज को ऐसे भी लिखा था, सुनना देखो, मैंने इस चीज को डेल एच बाई टी और ये डेल we इस तरीके से भी लिखा था। तो मैं क्या बोल सकती हूँ कि इसे अगर मैं ऐसे लिख पा रही हूँ delta S delta S upon delta V, अगर मैं इसे लिख पा रही हूँ तो आगे जाके मैं delta H upon T delta V इस तरीके से भी इनको रिप्रेजेंट कर सकती हूँ। बताइए भाई, अगर मैं ऐसे लिख दूंगी तो ये कोई गड़बड़ नहीं होगी, एकदम सही है, राइट। मैं इस तरीके से प्रेजेंट कर सकती हूँ। सुनना देखो इसके बाद की बात, अगर हम ये सारी चीजें लिख सकते हैं ना तो इसके बाद में यहाँ पे तीन केसेस बना सकते हैं। क्या केसेस बना सकते हैं आप? इसके लिए थ्री केसेस यहाँ पे बना सकते हो। क्यों आएंगे ये थ्री केसेस इन एक्शन, वो सुनिएगा, क्योंकि यहाँ पे जो कन्वर्जन है ना, ये कन्वर्जन कोई एक ही नहीं हो रहा, तीन टाइप के कन्वर्जन आप यहाँ से समझ सकते हो। कौन कौन से? कि मैम पहला कन्वर्जन हम देख सकते हैं जब आपका सॉलिड इन इक्विलिब्रियम हो लिक्विड के साथ में, मतलब सॉलिड का लिक्विड में कन्वर्जन। सेकंड आप समझ सकते हो यहाँ से लिक्विड का गैस में कन्वर्जन, और थर्ड आप समझ सकते हो यहाँ से कि सॉलिड का डायरेक्टली गैस में कन्वर्जन। बोले तो अगर मैं इन चीज़ों को आगे लिखूं तो मैं इसको बोल सकती हूँ कि ये आपका फ्यूजन, या फिर मैं इसको मेल्टिंग कह सकती हूँ, मेल्टिंग और फ्यूजन, राइट, कह सकती हूँ मैं ये, राइट। दूसरी बात समझना, ये जो पर्टिकुलर कन्वर्जन है इसको मैं वेपराइजेशन बोल सकती हूँ। बताइए भाई, इसको वेपराइजेशन लिख सकती हूँ। और ये जो थर्ड कैटेगरी ऑफ कन्वर्जन है, ये जो फेज ट्रांजिशन हो रहा है, इसको मैं सब्लिमेशन लिख सकती हूँ। क्या लिख सकती हूँ इसे? सब्लिमेशन लिख सकती हूँ। तो मैं बोल रही हूँ जितने भी आपके टाइप ऑफ फेज ट्रांजिशन हो रहे हैं, तीन कैटेगरीज में उसको मैंने डिवाइड किया, या तो सॉलिड से लिक्विड का कन्वर्जन, या फिर आपका लिक्विड से गैस का फेज ट्रांजिशन, या फिर आपका ये सॉलिड से डायरेक्टली गैस का फेज ट्रांजिशन। इनको मैंने बोला ये थ्री टाइप के मेरे फेज ट्रांजिशन यहाँ पे प्रेजेंट है, राइट। अब समझना देखो, मैंने बोला ये जो चीजें आप लिख के आई हो ना, एक्चुअली ये तीनों के लिए लिखी जा सकती है, तीनों के लिए कैसे वेरी करेंगी वो समझना। अगर मैं पहले के लिए लिखती हूँ, मैंने लिखा डेल पी, यहाँ से मैंने लिखा del P by del T, ठीक है, is equals to, मैं इसको इसके इक्वल भी लिख सकती हूँ, that means delta S by delta V, या फिर मैं इसे लिख सकती हूँ डेल्टा एच अपॉन टी और डेल्टा we. बताइए लिख सकती हूँ। अगर ये मेल्टिंग या फ्यूजन है तो रेस्पेक्टिव डेल्टा एच के साथ में आ जाएगा डेल्टा एच फ्यूजन या फिर डेल्टा एच मेल्टिंग, ठीक है। इतनी बात हम समझते हैं अपने आप, ठीक है। चलिए आगे सुनिएगा, ये पॉइंट्स मैंने लिख लिए। इसके बाद में सुनो, यहाँ से del P by del T को बताओ मैं क्या बोल सकती हूँ, यहाँ से लिख सकती हूँ डेल्टा एच अपॉन में टी, और इस डेल्टा we को मैम आप लिख सकते हो फाइनल माइनस इनिशियल। तो आप कहाँ से कहाँ को जा रहे हो मैम? सॉलिड से लिक्विड जा रहे हैं, that means volume of liquid minus volume of solid. बताइए इस तरीके से लिख पाऊंगी ना मैं, ये कन्वर्जन लिख सकती हूँ कि final volume minus initial volume, that means solid से लिक्विड जा रहे हैं तो बोला लिक्विड की वॉल्यूम माइनस सॉलिड की वॉल्यूम। इस तरीके से मैंने इसे आगे लिख दिया। देखो समझना अब इसके बाद में, एक बात आती है कि इसका साइन पर्टिकुलर का क्या आएगा, ये जो आपका वेरिएशन प्रेशर है with respect to temperature, ultimately ये क्या निकल के आएगा, will it be positive, will it be negative, ये हमें नीड क्यों हो रही है, आपको ये भी बात अभी थोड़ी देर में समझ में आएगी। सुनना देखो, मैंने बोला ये जो वेरिएशन है ये पॉजिटिव आएगा कि नेगेटिव, ये डिसाइड कौन कर रहा है, एक्चुअली ये डिसाइड करिए इसके सामने वाली वैल्यू, एकदम ठीक है। अब सुनना, ये पॉजिटिव नेगेटिव कौन डिसाइड कर रहा है, तो बोला ये वॉल्यूम का जो माइनस है ना, ये जो वेरिएशन है ना, एक्चुअली ये जो डिफरेंस है वॉल्यूम का, ये डिसाइड कर रहा है कि पॉजिटिव होगा कि नेगेटिव होगा। सुनना, अगर ये वॉल्यूम लिक्विड माइनस सॉलिड है तो क्या ये ऑलवेज आपकी पॉजिटिव रहने वाली है, क्या ये वैल्यू आपको ऑलवेज पॉजिटिव निकल के आएगी? तो हमने बोला ये वैल्यू पॉजिटिव भी हो सकती है, नेगेटिव भी हो सकती है। क्यों है ये चीज, सुनो, मैंने बोला दो केसेस बन सकते हैं। पहला केस जब आपके लिक्विड की वॉल्यूम, यहाँ लिख रही हूँ V liquid will be greater than V solid, ये आपका पहला केस बन सकता है कि जब वॉल्यूम ऑफ लिक्विड सॉलिड से ज्यादा हो, और जब ऐसा होगा ना तो एक बात क्लियरली समझ में आती है, जब लिक्विड की वॉल्यूम सॉलिड से ज्यादा है तो मैम यहाँ से ये अल्टीमेटली कैसा आएगा, बोलेंगे अल्टीमेटली आपका पॉजिटिव निकल के आ रहा होगा। बोलिए भाई, लिख सकती हूँ ना ये चीज कि जब जो डिफरेंस, जब जो माइनस हो रहा है ये ये डिफरेंस अगर मैम पॉजिटिव है, लिक्विड की वॉल्यूम सॉलिड से ज्यादा है, तो ऑटोमेटिकली ये पूरा का पूरा पॉजिटिव बनेगा, एकदम ठीक है। दूसरा केस समझना, देखो सेकंड केस बोला कि मैम जब आपकी सॉलिड की वॉल्यूम लिक्विड से ज्यादा होगी ना, कभी ऐसा भी हो सकता है, तो अल्टीमेटली आपका ये जो निकल के आएगा ओवरऑल में, ये कैसा आएगा, बोला ये ओवरऑल में नेगेटिव निकल के आएगा। बताइए, अभी तक सिर्फ हमने बात समझी कि कब पॉजिटिव कब नेगेटिव, राइट। अभी इसको फर्दर आगे और समझेंगे, ठीक है। चलिए इसको इतना ही रखते हैं कि कब ये पॉजिटिव होगा कब ये नेगेटिव होगा। अभी देखिए, अभी मैं आगे बढ़ती हूँ, आगे समझाती हूँ, फिर इसको फर्दर इस पर वापस आऊंगी, ठीक है। सुनिएगा, देखिए इसके बाद में मैंने बोला अब नेक्स्ट जरा इस पे आके बात करते हैं जब आपका लिक्विड से गैस में कन्वर्जन हो रहा है, ठीक है। इसके लिए भी रेस्पेक्टिव मैं बोल सकती हूँ कि del P by del T will be equals to, यहाँ लिखा जा सकता है आपका डेल्टा एस अपॉन में डेल्टा we, या फिर मैं बोल सकती हूँ डेल्टा एच अपॉन टी, और ये वॉल्यूम का वेरिएशन। अब वॉल्यूम के वेरिएशन में आप कहाँ से कहाँ को जा रहे हो, तो बोला लिक्विड से गैस में जा रहे हैं, तो volume of gas minus volume of liquid की फाइनल माइनस इनिशियल करके मैंने ये चीज लिख दी। अब सुनना देखो इसके बाद में इतना पॉइंट आप लिख सकते हो, लेकिन मैम जैसा इसमें हमें डाउट था ना, अब इसमें कोई डाउट नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि एक बात हम अच्छे से समझते हैं कि गैस की वॉल्यूम आपकी लिक्विड से ज़्यादा लिक्विड से ज़्यादा और ये सॉलिड से ज़्यादा होती है, मतलब गैस की जो वॉल्यूम है उसको आप हमेशा ज़्यादा बोलते हैं फ्रॉम the liquid और सॉलिड, राइट। ये बात तो हम जानते हैं कि गैस की वॉल्यूम ऑलवेज हम ज़्यादा लेके चलते हैं, ज़्यादा मानते ही हैं, होती है, राइट। गैस की वॉल्यूम आप ज़्यादा बताते हैं फ्रॉम लिक्विड और सॉलिड, ठीक है। आप सुनना, इसकी वजह से एक बात निकल के आ सकती है मैम यहाँ पे कि ये जो ये डिफरेंस जो आएगा ना, ये डिफरेंस पॉजिटिव ही होगा। ये डिफरेंस कैसा होगा? पॉजिटिव ही होगा। तो मुझे सोचने की नीड नहीं है, मैं क्या बोलूंगी कि वॉल्यूम ऑफ गैस तो ज़्यादा रहती है वॉल्यूम ऑफ लिक्विड से, जिसका मतलब है अल्टीमेटली ये रेशो, that means ये del P by del T variation आपका कैसा रहेगा, पॉजिटिव रहेगा। अभी सिर्फ हमने ये बातें की हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं।
अगर मैं इस पे जाऊं नेक्स्ट पे और एक बात बोलूंगी आपको कि del P by del T का वेरिएशन यहाँ से देखूंगी तो delta S upon delta V बोल सकती हूँ, राइट। और सिमिलरली इसे आगे बढ़ा के डेल एच और यहाँ पे क्या लिख दूं इसको, sublimation, del H sublimation upon में टी और डेल्टा we की जगह बताओ मैं क्या लिखूंगी, volume of gas minus with volume of solid. तो यहाँ बोलूंगी volume of gas minus with minus with volume of solid. और यहाँ पे भी we know it very well कि मैम गैस की वॉल्यूम ना ज़्यादा रहती है किससे, वॉल्यूम ऑफ सॉलिड से। तो अल्टीमेटली मैम ये कैसा निकल के आएगा, पॉजिटिव निकल के आएगा। That means del P by del T कैसा होगा, बोला पॉजिटिव होगा। बोलिए ये बात भी क्लियर है एकदम। तो अभी तक ना हमने सिर्फ ये बात समझी है कि ये डेल पी डेल टी का वेरिएशन इधर भी पॉजिटिव होगा मैम, इधर भी पॉजिटिव होगा। जहां पे भी गैस आ गई वो वॉल्यूम ऑफ गैस हमेशा सॉलिड और लिक्विड से तो ज़्यादा ही होनी है मैम, तो डाउट ही नहीं है इन दो में, तो डाउट ही नहीं है। जो चीज़ अटक रही है, जो जो चीज़ आपको दिक्कत दे रही है वो ये दे रही है कि यहाँ पे पॉजिटिव या नेगेटिव का स्कोप है, राइट। यहाँ पे पॉजिटिव या नेगेटिव वेरिएशन जा सकती है। जरा इसको ही लेके एक बार आगे बढ़ते हैं, वापस आएंगे फिर इस पे। सुनना देखो, मैंने बोला जो दो पॉइंट पॉइंटर्स आपने यहाँ पे बनाए हैं ना, जरा उनको लिखते हैं एक बार। मैंने बोला del P del P by del T जो आपने लिखा है कि delta S delta S upon delta V के बराबर होता है, और इसी चीज को आपने डेल्टा एच अपॉन में टी डेल्टा we बोला है, और इस डेल्टा we में ही सारी दिक्कतें आ रही थी। That means इसमें ही आपने बोला कि वॉल्यूम ऑफ, यहाँ पे आप लिखते हैं volume of liquid minus volume of solid, right. अब समझना देखो इसके बाद में, इसमें मैं दो कैटेगरीज बनाती हूँ जो मैंने पीछे भी बनाई थी। यहाँ पे आराम से हमारे पास स्पेस है, हम दो कैटेगरीज बना सकते हैं, छोटे छोटे सी छोटी छोटी सी वेरिएशंस। सुनना, मैं बोल रही हूँ अभी यहाँ पे दो केसेस जो मैंने पीछे लिए थे उनको आराम से लेते हैं कि लिक्विड की वॉल्यूम सॉलिड से ज़्यादा हो, ये ले लिया, और यहाँ पे बोल रही हूँ सॉलिड की वॉल्यूम लिक्विड से ज़्यादा हो, एक केस ये ले लिया, ठीक है। आप सुनना मैम, जब लिक्विड की वॉल्यूम ज़्यादा होगी तो यहाँ पे अल्टीमेटली पॉजिटिव होगा, लिखा ये पॉजिटिव है आएगा ओवरऑल में, और लिखा अल्टीमेटली फिर ये आपका नेगेटिव निकल के आएगा। कैसे आएगा, नेगेटिव निकल के आएगा, राइट। ये चीज़ मैंने लिख दी। आप समझना देखो इसको आगे सुनना देखो, एक बात होती है कि अगर हम इसके एग्जाम्पल देखते हैं तो इसके एग्जाम्पल में आपको दिखता है सी ओ टू या फिर सल्फर वैक्स, राइट। ये दो ऐसे एग्जाम्पल हैं। अब इसका हमें करना क्या है, इस पॉजिटिव नेगेटिव से एक्चुअली इसका सिग्निफिकेंस क्या है, इससे हमें समझने को क्या मिलता है वो सुनना। जब आप फेज डायग्राम देखते हो ऑफ सम कंपाउंड्स, लाइक आपने एच टू ओ देखा या सी ओ टू देखा, दो बड़े फेमस से हैं H two O and C O two. इनके जब आप फेज डायग्राम देखते हो ना तो वो एक्चुअली बना होता है प्रेशर और टेम्परेचर के बीच का ग्राफ, राइट। और वो जो ग्राफ आप देखते हो उसमें जो कर्व कर्व प्रेजेंट होते हैं उसमें एक्चुअली स्लोप से ये बात पता चलती है कि इसका कर्व पॉजिटिव जाएगा या इसका कर्व नेगेटिव जाएगा। समझना देखो, जब आपका ग्राफ बन रहा है प्रेशर और टेम्परेचर के बीच में, इसको अभी और एक्सप्लेन करूंगी मैं, सुनना अभी। जैसे y और x के बीच में आपने कभी कोई ग्राफ ले रखा होता है, राइट, तो उसका जो स्लोप निकल के आता है, उसका स्लोप वो कहाँ से पता चलता है, y upon x से पता चलता है, राइट। तो यहाँ पे सिमिलरली एक बात बोल रही हूँ, जब आप इनका फेज डायग्राम देखते हो तो वो प्रेशर और टेम्परेचर के बीच का वेरिएशन होता है, तो जो स्लोप निकलता है वो del P by del T से निकलता है, ठीक है। तो एक्चुअली ये आप पढ़ क्यों रहे हो ये clapeyron equation, ये आपको एक्चुअली आइडिया देता है कि उस फेज डायग्राम को रीड कैसे करना है। या मैं ये बोल सकती हूँ कि with the help of this equation यहाँ पे आपके पास पे फेज डायग्राम बना होता है जिसमें आपको वेरिएशन पता चलती है कि इस प्रेशर की टेम्परेचर के साथ में variation for this particular curve, for this particular transition, right. तो मैंने बोला यहाँ पे अगर ये स्लोप आपके पास में पॉजिटिव निकल के आता है तो हम बोलते हैं जब वो कर्व बनता है तो उसका पॉजिटिव कर्व पॉजिटिव कर्व बनता है, मतलब उसका पॉजिटिव स्लोप जाता है। ये चीजें मैं अभी फर्दर आगे एक्सप्लेन कर रही हूँ, सुनना देखो। तो यहाँ से मैं क्या बोल सकती हूँ कि सी ओ टू या सल्फर वैक्स, इस टाइप के दो एग्जाम्पल मैं लिख सकती हूँ, जहाँ पे मैं क्या बोलूंगी कि जब आप वेरिएशन देखोगे ना, जब आप यहाँ पे वेरिएशन लिखोगे तो देखना वो कैसे लिखोगे। आप बोलोगे del P by del T जो आएगा एक्चुअली वो यहाँ पे आपको डेल एच बाई टी और वॉल्यूम ऑफ, यहाँ पे आप बोल रहे हो आपने लिखा है liquid minus volume of solid, तो अल्टीमेटली वो कैसा निकल के आ रहा है, बोलेंगे अल्टीमेटली वो यहाँ पे हमारे पास में पॉजिटिव निकल के आ रहा है। कैसा आ रहा है, पॉजिटिव निकल के आ रहा है। इसका मतलब ये जो स्लोप आएगा पी और टी का, कभी कर्व आप देखेंगे सॉलिड और लिक्विड का कर्व कि ये सॉलिड का वेरिएशन, मतलब सॉलिड आपका कन्वर्ट हो रहा होगा लिक्विड में इस फेज ट्रांजिशन के लिए पर्टिकुलर, तो ये स्लोप कैसा आएगा, पॉजिटिव आएगा। इसको अभी मैं एक्सप्लेन करती हूँ फेज डायग्राम से एग्जैक्टली, ठीक है। दूसरी बात समझना, देखो कुछ यहाँ पे एग्जाम्पल इस तरीके के आते हैं। Let suppose एक फेमस हमारा जो है that means water, मैंने लिया एच टू ओ या बिस्मिथ, कुछ ऐसे टाइप के आपके एग्जाम्पल रहते हैं जिनमें मैंने बोला ये जो del P by del T होता है इसका वेरिएशन ये कैसा जाता है, नेगेटिव जाता है। कैसे पता चला कि जब मैं इस चीज़ को ऐसे लिखूंगी del P by del T तो एक्चुअली ये निकल के आएगा डेल्टा एच अपॉन में टी और बोलेंगे volume of liquid minus volume of solid. तो अल्टीमेटली ये चीज़ इजीली दिख पा रही है कि सॉलिड की वॉल्यूम हमने बोला लिक्विड से ज़्यादा है। ये कुछ पर्टिकुलर केसेस हैं जिनमें आपके सॉलिड की वॉल्यूम लिक्विड से ज़्यादा रहती है और ये आपके कुछ कॉमन एग्जाम्पल्स हैं जहाँ पे आपकी लिक्विड की वॉल्यूम सॉलिड से ज़्यादा रहती है भाई, ठीक है। ये तो जनरल वेरिएशंस थी। जनरल वेरिएशन आपकी कैसी रहती है, आप बोलते हैं कि गैस की वॉल्यूम सबसे ज़्यादा, फिर लिक्विड, फिर सॉलिड, ये तो जनरल होता है। लेकिन क्या एक्सेप्शनल चीज़ें आती हैं, तो वो एक्सेप्शनल चीज़ें ये आती हैं कभी कभी सॉलिड की वॉल्यूम भी लिक्विड से ज़्यादा हो जाती है, तो वो कुछ ऐसे पर्टिकुलर केसेस आपको देखने को मिलते हैं एच टू ओ का, बिस्मथ का, एंटीमनी का और भी एक्सेट्रा हो सकते हैं, राइट। अब सुनना देखो कुछ पर्टिकुलर एग्जाम्पल्स मैंने आपके सामने ये लिखे हैं, अब सुनना इसमें बात। तो मैंने बोला यहाँ से कि आपको इन पर्टिकुलर एग्जाम्पल्स में ये देखने को मिला कि ये जो वॉल्यूम है सॉलिड की वो लिक्विड से ज़्यादा होगी, that means यहाँ पे ये सॉलिड की वॉल्यूम इससे ज़्यादा आएगी, तो अल्टीमेटली ये del P by del T कैसा निकल के आएगा, नेगेटिव निकल के आएगा। कैसा आएगा, नेगेटिव निकल के आएगा। अब जरा इसके एक बार फेज डायग्राम पे जाते हैं, फिर एक बार बातें इनको ये बातें क्लियर करते हैं हम, ठीक है। चलिए भाई एक बार नेक्स्ट में चलती हूँ मैं, समझना देखो इसको मैं कैसे समझा सकती हूँ, देखना सुनना। मैं बोल रही हूँ इसका मैं इस तरीके से डायग्राम बना सकती हूँ। ये मैंने ये लिया, एक सेकेंड, ये चीज़ ली, ठीक है, और यहाँ पे मैंने ये लिया और मैंने ये चीज़ ली इस तरीके से। सुनना देखो, सुना देखो, यहाँ पे मैंने बोला कि ये आपका प्रेशर हो गया, यहाँ पे आपका टेम्परेचर हो गया, वेरी सिमिलरली यहाँ पे भी आपका प्रेशर हो गया, यहाँ पे आपके पास में टेम्परेचर हो गया। अब सुनना, अगर ये आपको आ, इनके फेज डायग्राम्स को समझाना है, मतलब फेज ट्रांजिशंस को समझाना है, सपोज मैंने बोला कि ये ना इस तरीके से रहता है कि यहाँ पे आपका सॉलिड रीजन रहता है, इधर कहीं आपका लिक्विड रीजन रहता है और यहाँ कहीं आपका गैशियस रीजन रहता है। सुनना, अब ये आता किस तरीके से है वो समझना, देखो वो समझना। मैंने बोला जब एक तो आप जा रहे हैं सॉलिड से इस गैस की तरफ, पहला मैं ले सकती हूँ कि ये सॉलिड से गैस का कन्वर्जन, फिर ले सकती हूँ आपका लिक्विड और गैस का कन्वर्जन, और एक मैं ले सकती हूँ इस तरीके से, that means solid और लिक्विड का कन्वर्जन। समझना, मतलब ये वाला जो कर्व है, ये वाला, ये आपको सॉलिड और गैस के बीच में फेज ट्रांजिशन समझाता है, ये आपको सॉलिड और लिक्विड के बीच में फेज ट्रांजिशन समझाता है, और ये आपका लिक्विड और गैस के बीच में आपको फेज ट्रांजिशन समझाता है। मतलब ये पर्टिकुलर जो मैंने यहाँ पे ये बनाए हैं ट्रांजिशंस, ये ये बता रहा है कि सॉलिड का गैस में कन्वर्जन, ये आपको समझा रहा है सॉलिड और लिक्विड जब है साथ में, और ये समझा रहा है लिक्विड और गैस का कन्वर्जन। अब समझना, एक पॉइंट होता है, एक पर्टिकुलर पॉइंट, ठीक है, एक ये पर्टिकुलर पॉइंट है जहाँ पे आपको ये तीनों फेजेस देखने को मिलते हैं एक साथ में, जिसको आप क्या बोलते हैं, जिसको आप पर्टिकुलर बोलते हैं ट्रिपल पॉइंट, राइट। इसको आप क्या बोलते हैं, इस पर्टिकुलर को, इसको आप पर्टिकुलर को बोलते हैं ट्रिपल पॉइंट, जहाँ पे आपको ये तीनों आपको फेजेस देखने को मिलते हैं। तो मैं इसको लिख सकती हूँ, ये पर्टिकुलर मेरे पास में, इस पर्टिकुलर को I can write कि ये आपके पास में ट्रिपल पॉइंट रहता है। क्या रहता है, ट्रिपल पॉइंट रहता है, जहाँ पे आपको ये तीनों के तीनों फेजेस एक साथ में देखने को मिलते हैं, ठीक है। अब समझना, देखो अभी जो मैंने पीछे आपके सामने तीनों कर्व लिए हैं ना, एक्चुअली इन इक्वेशन से ये चीज़ समझाई जा सकती है। सुनना कैसे, मैंने बोला पहला अगर हम देखते हैं सॉलिड से लिक्विड में कन्वर्जन जो हो रहा है, जो फेज ट्रांजिशन हो रहा है, पहला हम उसको समझते हैं, that mean solid और लिक्विड का कन्वर्जन। दूसरा आता है लिक्विड और गैस का, और थर्ड आपका आता है सॉलिड और गैस का। समझना, देखो मैंने आपसे एक बात बोलती हूँ, सॉलिड और लिक्विड में तो डिसाइड कर रहा है कि इसका स्लोप, ये जो कन्वर्जन होगा, ये जो फेज ट्रांजिशन होगा, इस फेज ट्रांजिशन का जो कर्व जाएगा वो पॉजिटिव रहेगा या नेगेटिव रहेगा, it depends. कि हमने बोल दिया आगे कि भाई ये डिपेंड करता है कि वॉल्यूम लिक्विड की ज़्यादा है सॉलिड से या सॉलिड के ज़्यादा है लिक्विड से। इस चीज़ को तो एक बार के लिए रेस्ट छोड़ते हैं, आते हैं इस पर। कुछ भी केस आ जाए, एक बात तो बहुत क्लियर है कि आपकी गैस की वॉल्यूम हमेशा लिक्विड से ज़्यादा ही होनी है। तो ये आपको जो D P by D T, मतलब ये जो आपको स्लोप मिलेगा, स्लोप क्यों बोल रही हूँ क्योंकि प्रेशर और टेम्परेचर के बीच में आपने कर्व लिया है तो उसका स्लोप एग्जैक्टली आपको del P by del T से मिलेगा, राइट। अब समझना, इसका जो आपको स्लोप मिलेगा for this vaporization, that means liquid to gas conversion, इसमें इस फेज ट्रांजिशन के लिए आपको स्लोप ऑलवेज कैसा मिल रहा है, पॉजिटिव मिल रहा है, राइट। और वेरी सिमिलरली जो ये सब्लिमेशन हो रहा है, that means solid से गैस का कन्वर्जन, इसके लिए भी आपको स्लोप कैसा मिल रहा है, पॉजिटिव मिल रहा है। तो दो बातें तो फॉर श्योर वेरी क्लियर हैं कि जब मैं यहाँ पे आऊंगी सॉलिड और गैस, that means ये सब्लिमेशन वाला ट्रांजिशन या फिर लिक्विड से गैस, that means vaporisation वाला ट्रांजिशन, इन दोनों के लिए ही मुझे स्लोप कैसा मिलने वाला है, पॉजिटिव स्लोप मिलने वाला है। तो इसमें तो हमें कोई भी डाउट नहीं है, राइट। दूसरी बात समझना, वेरी सिमिलरली यहाँ पे भी अगर मैं ड्रॉ करूँ तो बोलूँगी सपोज यहाँ पे मैंने लिखा कि ये आपका सॉलिड रीजन हो गया, ये आपका लिक्विड रीजन हो गया, ये आपका गैशियस रीजन हो गया। समझना देखो, और यहाँ पे मैं बोलती हूँ कि इस तरीके से मैंने बोला ये सॉलिड टू गैस जा रहा है, इस तरीके से लिक्विड और गैस का कन्वर्जन समझ में आ रहा है। और यहाँ पे ना इसको मैंने कुछ ऐसे बनाया, इस तरीके से बनाया, और मैंने बोला ये जो आपका थर्ड कर्व है ये आपको समझा रहा है सॉलिड और लिक्विड कन्वर्जन। तो मैंने बोला ये जो ट्रांजिशन है अलग अलग, ये इन कर्व से ऐसे समझे जा सकते हैं। बताइए भाई, ठीक है ये चीज़ ठीक है। तो आप समझना देखो ये जो पर्टिकुलर आया है इसको मैं लिख सकती हूँ कि यहाँ पे ये आपको बता रहा है सॉलिड से लिक्विड का कन्वर्जन, ये आपको एक्सप्लेन कर रहा है लिक्विड से गैस का फेज ट्रांजिशन, और ये आपको एक्सप्लेन कर रहा है सॉलिड से गैस का फेज ट्रांजिशन, राइट। अब एक बात सुनना, ये जो पर्टिकुलर आते हैं ना, अब आपको एक बात समझ में आएगी इन कर्व्स को देख के कि एक चीज क्लियर है कि del P by del T जो आपको स्लोप मिल रहा है फॉर पर्टिकुलर, इसको लिख रही हूँ, जो आपको स्लोप मिल रहा है फॉर पर्टिकुलर कर्व्स, कौन कौन से कर्व, तो मैंने बोला वेपराइजेशन का या फिर सब्लिमेशन का। एक बात तो फॉर श्योर वेरी क्लियर है कि वेपराइजेशन या सब्लिमेशन दोनों के लिए ही कर्व कैसा आ रहा है, पॉजिटिव आ रहा है। It means इसके स्लोप से, चाहे यहाँ देख लो आप, दोनों को पॉजिटिव स्लोप मिल रहा है, इधर भी आपको पॉजिटिव स्लोप मिल रहा है। वेरिएशन किसकी आ रही है, तो बोला वेरिएशन आ रही है सॉलिड से लिक्विड वाले कन्वर्जन की, सॉलिड से लिक्विड वाले फेज ट्रांजिशन में आपको वेरिएशन दिख रही है। देखना ये वेरिएशन कैसे समझ सकते हो, यहाँ पे हमने एक बात लिखी थी, अगर आपने नोटिस करी हो तो, कि जब आप सी ओ टू को देखते हैं या एच टू ओ को देखते हैं, सी ओ टू के केस में मैंने बोला कि जो del P by del T है, ये जो स्लोप आपको मिलेगा, if you draw graph between P and T, तो ये स्लोप आपको पॉजिटिव मिलेगा। अब देखो आपको क्लियरली ये चीज समझ में आएगी कि जब आप सॉलिड से लिक्विड का फेज ट्रांजिशन देखते हैं तो इसके लिए इस कर्व की वैल्यू, स्लोप की वैल्यू कैसी आ रही है, बोला पॉजिटिव आ रही है। वेयर एज यहाँ पे जो आपको देखने को मिल रहा है वो ऑटोमेटिकली एच टू ओ है। कैसे भाई, क्योंकि यहाँ पे मैंने एक बात लिखी थी कि आप जब जाते हैं सॉलिड से लिक्विड के फेज ट्रांजिशन में, इसका स्लोप देखते हैं इस पर्टिकुलर कर्व का, ये रहा वो स्लोप, तो वो अल्टीमेटली आपको कैसा मिलता है, नेगेटिव मिलता है। क्यों? क्योंकि एच टू ओ के केस में volume of solid is greater than volume of liquid, तो बोला ये आपको स्लोप कैसा मिलेगा, नेगेटिव मिलेगा। इसका मतलब I can write one thing here कि ये जो कर्व मिला है मुझे, ये जो स्लोप मिला है, ये जो ग्राफ मिला है मुझे, इसको लिख सकती हूँ ये एक्चुअली फेज डायग्राम है किसका, बोलूंगी ये फेज डायग्राम है ऑफ एच टू ओ। इस चीज को मैं यहाँ लिख देती हूँ, एक सेकेंड, इसको मैं यहाँ लिख सकती हूँ कि एक्चुअली ये चीज़ जो मुझे मिली है ये क्या है, तो मैंने लिखा ये फेज डायग्राम है, फेज डायग्राम है, ये phase diagram of H two O है, जहाँ पे हमको कुछ नहीं सोचना पड़ा, बस एक जगह सोचना पड़ा सॉलिड और लिक्विड के केस में, तो बोला उसका स्लोप कैसा आया, नेगेटिव आया, बाकी दोनों स्लोप कैसे हैं, रेस्ट पॉजिटिव है। इधर देखोगे तो बोलोगे ये क्या है, ये फेज फेज डायग्राम है आपका किसका, सी ओ टू का, जहाँ पे ये वाला स्लोप that means आपका सॉलिड से लिक्विड वाले फेज ट्रांजिशन के लिए कैसा आता है, पॉजिटिव आता है, रेस्ट दोनों तो पॉजिटिव ही है। बताइए भाई ये बात क्लियर हुई? तो एक्चुअली ये जो आपकी clapeyron equation थी ये आपको आइडिया देती है इस फेज डायग्राम को रीड करने का, या ये फेज डायग्राम बने ही उस इक्वेशन से हैं जहां पे आपका variation of pressure with respect to temperature समझाया जाता है। और उस जब आप ये कन्वर्जन देखते हैं, ये वेरिएशन देखते हैं अलग अलग फेज ट्रांजिशन के लिए, जैसे कि तीन फेज ट्रांजिशन आपके पास में सॉलिड लिक्विड, लिक्विड गैस या गैस गैस और सॉलिड, तो इन अलग अलग आपके ये रिवर्सिबल फेज ट्रांजिशंस के लिए जो आपका वेरिएशन है प्रेशर का टेम्परेचर के साथ में स्लोप है, वो एक्चुअली clapeyron equation आपको समझ में आता है, जो रेस्पेक्टिव आपको ग्राफ इस तरीके से बने बनने बन के दिखे जाते हैं, मतलब आपको बनने मतलब इस तरीके से आपको ग्राफ देखे जाते हैं, इस तरीके से आपको ग्राफ दिखते हैं रेस्पेक्टिव ये सी ओ टू के लिए, रेस्पेक्टिव ये एच टू के लिए। I hope आपको ये मेरी बातें समझ में एकदम क्लियर तरीके से आई होगी। चलिए भाई ये पार्ट था clapeyron का। अब जरा आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट में बात करते हैं अबाउट clausius clapeyron equation. ठीक है, clapeyron equation तो ठीक है, नेक्स्ट में बात करते हैं हम about Clausius Clausius Clapeyron Clapeyron equation के बारे में। किसके बारे में बात करते हैं? clausius clapeyron equation के बारे में बात करते हैं कि एक्चुअली ये इक्वेशन क्या होती है। सुनना देखो ये इक्वेशन क्या होती है, तो clausius clapeyron equation ना एक्चुअली इंटीग्रेटेड फॉर्म ही है आपकी क्लॉसियस इक्वेशन का। मतलब जो आप अभी पीछे पढ़ के आए हैं clapeyron equation, एक्चुअली उसकी इंटीग्रेटेड फॉर्म ही आपकी clausius clapeyron equation कहलाती है। ठीक है, तो मैंने लिखा दी इंटीग्रेटेड, दी यहाँ लिखिएगा the integrated integrated form form of Clapeyron equation of of Clapeyron equation, जो आप पीछे पढ़ के आए हैं उसकी integrated form is called is called is called Clausius Clausius Clapeyron equation. इसकी इंटीग्रेटेड फॉर्म ही clausius clapeyron equation कहलाती है। नथिंग न्यू, राइट, कुछ भी यहाँ पे ऐसा कुछ नया नहीं होता। एक्चुअली इसी की इसी की इंटीग्रेटेड फॉर्म को आप आप clausius clapeyron equation बोलते हैं, राइट। अब समझना देखो इसमें हमें क्या पढ़ना है। यहाँ से जो इक्वेशंस निकलेंगी ना एक्चुअली वही इक्वेशंस हैं जो आपके न्यूमेरिकल्स में काम में आती है कभी कभी, और कभी कभी आपके जो आपने पीछे इक्वेशन लिखी है that means ये clapeyron equation, इस तरीके से जो आपने इक्वेशंस लिखी हैं ये वाली, ये वाली या फिर ये वाली जनरल सी होती हैं, ये भी कभी कभी आपके न्यूमेरिकल में काम में आती है, वो हम अभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में देखेंगे। ठीक है, चलिए भाई आगे बढ़ती हूँ मैं। तो समझना देखो, समझना देखो इसको। अब मैंने अभी पीछे कैसे लिखा था, तो मैंने पीछे लिखा था वेरिएशन प्रेशर का Variation of pressure with respect to temperature बोला जा सकता है इस तरीके से, राइट। इसको मैंने ऐसे भी लिख दिया था, राइट, और इसी चीज को आगे मैंने इस तरीके से भी लिख दिया था कि आप ऐसे भी बोल सकते हो, राइट। मैंने ये सारी इस तरीके से सारी की सारी ये चीजें लिख दी थी, राइट। आप समझना देखो इसके बाद में अगर मैं केस फर्स्ट से स्टार्ट करती हूँ, केस फर्स्ट से ये चीज मैं स्टार्ट करती हूँ कि पहला केस लेते हैं हम सॉलिड से लिक्विड के फेज ट्रांजिशन का, that mean solid to liquid, जिसे आप फ्यूजन भी बोल सकते हैं और या फिर आप मेल्टिंग कह सकते हैं, राइट। तो मैंने बोला कि सॉलिड से लिक्विड का जो एक कन्वर्जन हो रहा है, चलिए इसकी बात करते हैं। सुनना देखो, यहाँ से एक बात लिखती हूँ कि यहाँ से मैं लिख सकती हूँ del P by del T, इस चीज़ को आगे मैं बढ़ा के ऐसे लिख सकती हूँ del S by del V, और मैम इसी चीज़ को आप आगे लिख सकते हो डेल एच, ठीक है, इस चीज़ चीज़ को आप लिख सकते हो डेल एच बाय टी और इसको लिख सकते हो डेल्टा we. बताइए लिख सकती हूँ ना। अब मैं इसको ना समझना देखो, मैं इसको इसकी रिस्पेक्ट में भी बता सकती हूँ, मैं इसको इसकी रिस्पेक्ट में बता सकती हूँ। तो पहले शुरू करती हूँ इसके साथ में वेरिएशन। चलिए नेक्स्ट में देखिएगा, सुनना देखो, मैंने बोला पहले केस के लिए हम बात कर रहे हैं जहाँ पे मैंने del P by del T लिखा है, ठीक है, और इसे मैं अभी लिख रही हूँ del S by del V, right. अब सुनना देखो, यहाँ से मैम इस डेल पी को यहीं रख सकते हो, del S del S by del V बोल दोगे और ये डेल टी आपका इधर चला जाएगा। बताइए कर सकती हूँ ना ऐसा? आप समझना मैम ये इंटीग्रेटेड फॉर्म बोली है आपने तो फिर इंटीग्रेशन भी होगा। मैंने कहा बिल्कुल, यहाँ से इंटीग्रेशन हम कर सकते हैं। जब इंटीग्रेशन कर रहे होंगे तो हमें चलो इधर साइड तो पता है कि इसका डेल पी का आप इंटीग्रेशन करोगे तो पी आ जाएगा, ठीक है, आप लिमिट्स लगाओगे पी वन से पी टू तो वो वेरिएशन हो जाएगा। इस केस में हमें नहीं समझ में आएगा कि भाई इसको बाहर लेना है कि कांस्टेंट है कि नहीं है। तो मैं एक बात बोल देती हूँ आपको कि यहाँ पे लिख देती हूँ कि consider consider del S to be to be independent independent of temperature, कि आप डेल एस को कैसे समझ सकते हो, टेम्परेचर से इंडिपेंडेंट मान सकते हो। आप समझना देखो, अगर मैंने यहाँ पे लिमिट लगा रखी है, डेल पी लिख रखा है, यहाँ पे लिमिट लगा के del S by del V लिख रखा है और इसको यहाँ पे मैंने डेल टी लिख रखा है। समझना देखो, इसके बाद में मैं क्या बोल सकती हूँ, यहाँ पे अगर लिमिट चल रही है पी वन से पी टू में, यहाँ पे अगर लिमिट चल रही है सपोज करो टी वन से टी टू में, राइट, ठीक है। तो देखना इसको मैं कैसे लिखूंगी, समझना देखो, इसके बाद में मैं इसको लिख सकती हूँ पी टू, इसके बाद में मैं इसको लिख सकती हूँ पी टू, देखो मैं इसको लिख सकती हूँ पी टू माइनस में P one is equals to delta S बाहर आ जाएगा, ठीक है। इंटीग्रेशन में कौन रह गया, समझना देखो, डेल्टा एस बाहर आ गया, डेल्टा we भी बाहर आ गया, इंटीग्रेशन में सिर्फ रह गया आपका डेल्टा टी, राइट, कौन रह गया आपका डेल टी आप कह सकते हो इंटीग्रेशन के अंदर रह गया। अब समझना, अगर इसका इंटीग्रेशन होगा तो वो टी आ जाएगा, लिमिट चल रही है आपकी टी वन से टी टू की तरफ। समझना देखो इसको बाद में मैं लिख सकती हूँ P two minus P one, यहाँ से इसको डेल एस बोल सकती हूँ, अपॉन में इस डेल we को और हम ओपन करके लिख सकते हैं कि volume of liquid minus volume of solid. इसका इसका आप इंटीग्रेशन करोगे तो टी आएगा और यहाँ पे लिख सकती हूँ टी टू माइनस में टी वन। बताइए इस तरीके से कर सकती हूँ ना। ये जो मेरे को लास्ट इक्वेशन मिली है ना, ये जो मुझे लास्टली इक्वेशन मिली है, एक्चुअली इसी को ही, इसको थोड़ा सा सही से लिख दूँ मैं नीचे करके, सुनना देखो, इसको मैं लिख सकती हूँ P two minus P one, ये आपके पास में डेल एस आ जाएगा, इसे आप लिख सकते हो volume of liquid minus volume of solid, और इसे आप T two minus T one बोलेंगे। बताइए भाई यही चीज़ है ना। इस पर्टिकुलर को ना आप बोलते हैं clausius clapeyron equation. इस इस पर्टिकुलर को आप क्या बोलते हैं, clausius clapeyron equation बोलते हैं। बताइए भाई ये बात समझ में आई आपको? इस पर्टिकुलर को आप क्या बोला करते हैं, इस पर्टिकुलर को आप बोलते हैं, इस पर्टिकुलर को आप बोलते हैं clausius clapeyron equation. बताइए भाई ये समझ में आई, ये किसके लिए है? तो हमने बोला ये पर्टिकुलर इक्वेशन आपकी फर्स्ट वाले केस के लिए है, that means आपके फ्यूजन या फिर मेल्टिंग के लिए है। ये किसके लिए है? इसे ही बोला जाता है क्लॉसियस, इसे ही बोला जाता है Clausius Clapeyron Clapeyron equation, right. इसे क्या बोलते हो आप, clausius clapeyron equation बोलते हो, जो आपको कुछ अलग नहीं होता, जो clapeyron equation की ही इंटीग्रेटेड फॉर्म निकलती है। और ये किसके लिए निकली है, तो ये हम बोल सकते हैं ये मेल्टिंग या फिर ये फ्यूजन वाले केस, that mean solid से लिक्विड का जो फेज ट्रांजिशन था, ये उसके लिए हमने इक्वेशन निकाली है। बिल्कुल सही है। अब समझना देखो, तो मैम इसके साथ ही क्यों, आप तो इसके साथ भी बता सकते हो। देखना जब आपने इसका वेरिएशन इसके साथ में लिखा तो मैम इसके साथ में भी लिखा जा सकता है। तो चलिए नेक्स्ट में वही काम करते हैं, यहाँ पे एक हम साइड में ही इसके लिए भी काम कर लेते हैं। सुनना देखो, समझना देखो, इसके बाद में मैं इसी चीज को इसके भी इक्वल लिख सकती हूँ। That means इस variation of pressure with respect to temperature को मैं del H by T del V इस तरीके से भी लिख सकती हूँ। अगर ऐसा लिखूंगी तो बताओ क्या होगा ma'am, del del P is equals to आप लिख सकते हो del H by T del V और ये डेल टी इधर आ जाएगा। बोलिए भाई कर सकते हैं ना हम इस तरीके से, कोई दिक्कत नहीं है। आप सुनना देखो, जब ऐसा लिखेंगे तो मैम यहाँ से इसको डेल पी लिख दोगे, इसको डेल एच लिख दोगे, इसको टी, इसको डेल we रहने दीजिए, इसको टी और डेल टी ऐसे कर देती हूँ, सिर्फ रीअरेंज किया, कुछ नहीं किया। और सुनना इसके बाद में मैम अगर यहाँ पे इंटीग्रेशन कर दिया जाए, क्योंकि एक्चुअली जो आप लिख रहे हो मैम उसी का ही इंटीग्रेटेड फॉर्म हमें चाहिए, तो इंटीग्रेशन कर लेते हैं। सुनना इसके बाद में जब मैम इंटीग्रेशन कर लोगे तो फिर लिमिट चलेगी पी वन से पी टू में, राइट। यहाँ पे भी टी वन से टी टू में लिमिट चलेगी और वही डेल एच बाहर डेल we बाहर, तो एक्चुअली क्या आ जाएगा मैम, यहाँ से आ जाएगा P two minus P one, यहाँ से क्या चीज़ आएगी तो बोलेंगे डेल एच अपॉन में मैम ये डेल we आ रहा होगा, राइट। और यहाँ से मैम इस चीज़ को आप बोलोगे एल एन टी, इसको क्या बोलोगे कि वन अपॉन टी का आप इंटीग्रेशन करोगे तो एल एन टी आ जाएगा। जिस पे भी लिमिट क्या चल रही है तो बोलेंगे मैम इस पे भी आपकी लिमिट चल रही है टी वन से टी टू की तरफ, राइट। तो अगर मुझे इसको फर्दर आगे लिखना है तो बताइए कैसे लिखूंगी कि ma'am P two minus with P one is equals to delta H, और इस डेल्टा एच को क्या बोल सकती हूँ, फ्यूजन या डेल्टा एच मेल्टिंग, बताइए लिख सकती हूँ ना। तो अभी let suppose मैंने लिखा डेल्टा एच फ्यूजन अपॉन में लिखा डेल we, और इस डेल we को भी मैं आगे क्या लिख सकती हूँ तो volume of liquid minus volume of solid लिख सकती हूँ। यहाँ से L N T two upon में टी वन, बताइए लिख सकती हूँ ना। और सुनना, ये जो एल एन है इसको आप लॉग में भी कन्वर्ट कर सकते हो, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा भाई, कुछ नहीं, यहाँ पे two point three zero three लगा के आप इसको लॉग में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, कर लेंगे इस तरीके से। ये जो चीज़ रिजल्टेंट निकल के आए आया है इसी को ही हम क्या बोल रहे हैं, इसी चीज़ को हम बोलते हैं clausius clapeyron equation. तो आपने एक बात समझ ली आज कि ये clausius clapeyron equation इस फॉर्मेट में भी और इस फॉर्मेट में भी, मतलब डेल एस वाली चीज़ में भी डेल एच में भी लिखी जा सकती है। किसके लिए, इस पर्टिकुलर केस के लिए ही। That means आपका सॉलिड से जो लिक्विड कन्वर्जन है इसी को ही आप दो अलग अलग इस फॉर्मेट में दिखा सकते हैं, डेल एस फॉर्मेट में भी डेल एच फॉर्मेट में भी। बोलिए भाई कर लेंगे ना इस तरीके से। तो ये भी आपका वही है, that means ये भी आपके पास में Clausius Clausius Clapeyron Clapeyron equation ही है। बोलिए भाई कर लेंगे ना इस तरीके से इस फॉर्मेट में भी। चलिए चलिए इसके बाद में बात करते हैं ऐसे ही clausius clapeyron equation की की for different for other two cases, that means दो अदर जो बचे हुए मेरे केसेस हैं। सेकंड केस की बात करते हैं वेपराइजेशन की। किसकी बात करते हैं, वेपराइजेशन की बात करते हैं। और जब वेपराइजेशन आप बोलेंगे, वेपराइजेशन लेंगे, इसका मतलब क्या है कि आप यहाँ पे लिक्विड से कहाँ पे जा रहे हैं, गैस में जा रहे हैं। That means liquid से मैं बोल सकती हूँ गैस का कन्वर्जन, लिक्विड से गैस का आपका फेज ट्रांजिशन, हम इसकी बात कर रहे हैं, राइट। चलिए स्टार्ट करते हैं, सुनिएगा। तो जैसे अभी पीछे हमने पूरा स्टार्ट करा था इसे, वैसे ही इसे भी बढ़ाएंगे आगे। सुनना देखो, मैं यहाँ से लिख सकती हूँ del P by del V, यहाँ लिखते हैं del P by del V, actually ये आपका delta S by delta V के इक्वल आएगा, राइट। और इसी चीज को मैम डेल्टा एच अपॉन में टी डेल we लिखा जा सकता है। बोलिए भाई लिख सकती हूँ ना इस तरीके से। मैं इसको आराम से इस तरीके से एक्सप्रेस कर सकती हूँ जैसे मैं पीछे करती आई हूँ। आप सुनना देखो इसको आगे। मैम जब आप ऐसा बोल दोगे तो यहाँ से del P by del T will be equals to delta H upon में टी, और इस डेल डेल we को ना मैम हम लिख सकते हैं volume of gas minus with volume of liquid. बताइए भाई लिख सकते हो ना इस तरीके से कि गैस में जा रहे हैं आप लिक्विड से, तो मैंने लिख दिया कि लिक्विड गैस की वॉल्यूम माइनस विद लिक्विड की वॉल्यूम, लिख सकती हूँ, ठीक है। अब समझना देखो, इसके बाद मैं एक बात बोल सकती हूँ कि मैंने आपको बोला था कि जो गैस की वॉल्यूम है वो बहुत बहुत ज्यादा होती है किससे, लिक्विड की वॉल्यूम से, राइट। तो लिक्विड की वॉल्यूम गैस की वॉल्यूम के कंपैरिजन में तो फिर नेग्लिजिबल है, इग्नोरेबल है, राइट, इग्नोर कर सकते हैं हम।
तो मैं यहाँ से एक बात बोल सकती हूँ कि इसके कंपैरिजन में आप वॉल्यूम ऑफ लिक्विड क्या कर सकते हैं, इग्नोर कर सकते हैं। तो यहाँ से निकल के आएगा del P by del T will be equals to delta H upon में टी, और ये आपका वॉल्यूम ऑफ गैस, राइट। आप सुनना देखो इसके बाद इंटरेस्टिंग सी बात कि यहाँ से वॉल्यूम ऑफ गैस तो मैंने लिख दी, अब यहाँ से लिख रही हूँ अगर ये गैस आइडियल है तो यहाँ लिख रही हूँ if ideal if ideal gas, तो एक बात बोली जा सकती है कि मैम पीवी जो गैस होता है ना, पीवी इस गैस को लिख सकती हूँ आरटी के इक्वल। तो यहाँ से मैम ये we gas को आप बोल सकते हो आरटी अपॉन में पी, बताइए भाई बोल सकती हूँ ना। तो मैं इस चीज़ को उठा के जरा इसमें पुट कर देती हूँ, that means ये आरटी अपॉन पी जो मैंने बोला है ना इसको यहाँ पुट करती हूँ। समझना देखो इसके बाद में, समझना देखो इसके बाद में क्या बोल सकती हूँ। यहाँ से एक बात बोल सकते हैं, इसमें पुट करते हैं कि del P by del T, इसको लिखते हैं कि del P by del T जो आपने लिखा है it is equals to delta H upon में टी, और इस we gas की जगह क्या लिखूंगी तो आर टी अपॉन पी लिखूंगी। तो यहाँ से बोल रही हूँ आर टी और अपॉन में पी बोल रही हूँ, इतना सही है एकदम, आप समझना। डेल्टा एच अपनी जगह पे ही, पी भी अपनी जगह पे ही, यहाँ से बन रहा है आर टी स्क्वायर, क्या आ रहा है आर टी स्क्वायर, ये आपका आ रहा है del P by del T. बोलिए इतना समझ में आ रही है चीज़, राइट, इतनी चीज़ एकदम क्लियर हो रही है। आप समझना, हमें तो मैम बात करनी है इंटीग्रेटेड फॉर्म की, हमें किसकी बात करनी है, इंटीग्रेटेड फॉर्म की बात करनी है। तो इसका इंटीग्रेशन कर लेते हैं। उससे भी पहले ना एक चीज़ समझ में आ रही है कि मैम डेल पी है, प्रेशर वाली टर्म है तो प्रेशर के साथ में होनी चाहिए, यहाँ पे टेम्परेचर है तो डेल टी उधर होना चाहिए। It means मैं इसको तरीके से ऐसे लिख सकती हूँ कि del P upon P is equals to delta H upon में आर टी स्क्वायर, और ये डेल टी पहुंच जाएगा इधर। बोलिए एकदम सही है ना। अब करते हैं इसका इंटीग्रेशन, तो मैंने बोला इधर भी इंटीग्रेशन इधर भी इंटीग्रेशन। अब सुनिएगा, इंटीग्रेशन कर रहे हो तो लिमिट भी चलेगी, मैंने बोला पी वन से पी टू, यहाँ पे भी लिमिट चल रही है कि टी वन से टी टू, एकदम ठीक है। सुनना मैम, जब ये चीज़ आएगी तो इसके बाद में हम इसको इस तरीके से लिख सकते हैं कि ये हो जाएगा L N P two upon में पी वन, सही है एकदम, क्योंकि एल एन पी है। एक और बात सुनो, ये जो मैंने लिमिट्स लगाई है ना, एक्चुअली पहले मैं इसको इतना ही रख सकती हूँ। सुनना देखो एक बात बताती हूँ आपको, हम इसको हम इसको नॉर्मली विदाउट लिमिट लगाए। सुनना देखो, इस पे जो मैंने लिमिट्स लगाई है इसके भी दो कंडीशन बन सकती है। देखो इस पे भी जाने से पहले एक बात समझाती हूँ, यहाँ तक जो हम पहुंचे थे ना ये एकदम एक्यूरेट है, सुनना ये एकदम एक्यूरेट है। इसके बाद में ना दो केसेस समझा के आपको पढ़ाती हूँ। सुनो, पहले डायरेक्ट लिमिट लगाने से अच्छा इसको हम दो केसेस में डिवाइड करते हैं कि ये विद लिमिट भी हो सकता है, ये विदाउट लिमिट भी पूछा जा सकता है, क्योंकि C S I R NET में एक बार एक क्वेश्चन आया था जहां पे आपसे एक चीज पूछी गई थी और वो विदाउट लिमिट से थी, ठीक है। तो मैं बोल रही हूँ यहाँ से आप इसको दो कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हो कि विद लिमिट या विदाउट लिमिट। इस इक्वेशन पे दो बातें की जा सकती हैं। यहाँ पे बोल रही हूँ कि इसको विद लिमिट भी पढ़ा जा सकता है, विद लिमिट, और इस इक्वेशन को आप विदाउट लिमिट भी देख सकते हो। कैसे, यहाँ से जो कंक्लूजन निकालोगे आप वो विदाउट लिमिट लेके भी निकाल सकते हो, राइट। तो चलिए इसको नेक्स्ट में मैं ऐसे ही दो पार्ट बना के आगे रिजॉल्व करती हूँ, that means with limit और विदाउट लिमिट, ठीक है। चलिए लेते हैं इसको नेक्स्ट में। सुनिए देखें, सुनिए देखिए, मैंने इसे लिखा, यहाँ से अभी आप चल रहे हो, यहाँ से आप चल रहे हो del P by P is equals to del H upon में डेल एच।
अपॉन में आर टी स्क्वायर और डेल टी, राइट। इतने पोर्शन पे आप अभी तक पहुंच चुके हो। अब हम इस पे दो बातें कर रहे हैं, राइट। इस पे हम फर्दर दो यहाँ पे केसेस लेके चल रहे हैं, राइट। मैंने बोला यहाँ से दो केसेस जो बनते हैं, एक विद लिमिट का बनता है, एक आपका विदाउट लिमिट का बनता है, ठीक है। चलिए लिखते हैं इसको, देखना। यहाँ पे मैंने बोला विद विद लिमिट ले लेती हूँ, ठीक है, और इस साइड में मैं विदाउट विदाउट लिमिट लेके बात कर लेती हूँ, विदाउट लिमिट, राइट। समझना देखो इसके बाद में, सुनना देखो इसके बाद। मैंने बोला जब आपने विद लिमिट लिया, लिमिट के साथ में, तो एक बार ये इक्वेशन लिखते हैं कि del P by del del P by P, यहाँ से लिखा डेल एच अपॉन में आर टी स्क्वायर और यहाँ पे लिखा ये हो गया डेल टी। सुनना देखो, यहाँ पे इस पर अप्लाई करते हैं लिमिट, और लिमिट को लगा के हम बताते हैं ये जाएगा पी वन से पी टू में, ये जाएगा आपके टी वन से टी टू में। सुनना इसके बाद में क्या होगा, आराम से मैम एक बार देख पा रहे हैं कि इसका हो जाएगा L N P two by P one, right. यहाँ से मैम क्या चीज़ आएगी, तो बोल रहे हैं डेल एच बाहर आ जाएगा, आर भी बाहर आ जाएगा। और आपको एक बात पता होनी चाहिए, और मैम ये हम जानते भी हैं कि जब हम इंटीग्रेशन करते हैं ना वन अपॉन टी स्क्वायर का, तो वो माइनस का वन अपॉन टी आता है, ये बात हमें पता होगी, राइट। मैं एक्सपेक्ट करके चल रही हूँ कि आप भी जानते हो। आप सुनना, तो मैम यहाँ से जब आप इसका इंटीग्रेशन करोगे वन अपॉन टी स्क्वायर का, तो वो एक्चुअली माइनस का वन अपॉन टी निकल के आएगा, एकदम ठीक है। आप सुनना, और लिमिट चल रही है मैम टी वन से टी टू की, लिमिट क्या चल रही है आपकी टी वन से टी टू की, इतना ठीक है ना। आप सुनना देखो इसके बाद में मैंने बोला यहाँ से आप इसको लिख सकते हो, सुनना देखो, इसके बाद में आप इसको फर्दर कैसे लिख सकते हो वो सुनना। मैम यहाँ से ये हो जाएगा L N P two by P one, right. यहाँ से ये चीज़ आएगी डेल एच अपॉन में are, right. और इसका जब हम इंटीग्रेशन कर कर दिया मैम, लिमिट लगाएंगे तो माइनस का वन अपॉन टी टू, ठीक है, और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, यहाँ से लिख सकती हूँ माइनस प्लस का वन अपॉन टी वन। बताइए भाई ये मैंने कैसे लिखा कि T two minus T one होता है, तो इस पर लिमिट अप्लाई करी कि टी टू और वो माइनस माइनस प्लस होके वन अपॉन टी वन हो गया, राइट। अब सुनना, इसको अगर रीअरेंज कर दें हम, अगर इसको थोड़ा ठीक से दिखाएं तो देखना हम इसे कैसे लिख सकते हैं। यहाँ से मैम इसे रीअरेंज करके हम बोल सकते हैं L N P two upon में P one is equals to del H upon में आर, और यहाँ से इसे लिख सकते हैं one upon T one minus with one upon में टी टू। बोलिए भाई इस तरीके से लिख सकती हूँ ना। ये जो इक्वेशन निकल के आई है ना, इस इक्वेशन को आप इस पर्टिकुलर के लिए, that means आपके लिक्विड से गैस के कन्वर्जन के लिए बोलते हैं clausius clapeyron equation. क्या निकलता है ये ये आपका पर्टिकुलर, और ये कौन सा था, वेपराइजेशन का केस चल रहा है क्योंकि आप लिक्विड से गैस की तरफ जा रहे हो, तो डेल एच आप वेपराइजेशन भी लिख सकते हो, मैंने अभी वी लिख दिया इन शॉर्ट। तो इसे आप बोलते हैं Clausius Clausius Clapeyron Clapeyron equation, राइट, ठीक है। आप समझना, ये तो मैम बात थी जब हमने विद लिमिट बात करी, जब हमने लिमिट लगा के बात करी थी तो हमने पूरा डेरिवेशन देखा और एंड में जो रिजल्टेंट हमारे पास में आया that means Clausius Clapeyron equation, ये किसके लिए आई, तो हमने बोला ये आपके लिक्विड से गैस के कन्वर्जन के लिए आई, लिक्विड से गैस के फेज ट्रांजिशन के लिए आई, बिल्कुल ठीक है। अब समझना, इसमें जो मैंने दो केसेस बनाए हैं, अब मैं दूसरे केस की बात करती हूँ जब मैं विदाउट लिमिट लूंगी, अब वहां से भी csir net में एक क्वेश्चन आया हुआ था, चलिए वो डिस्कस करती हूँ एक बार आपसे। सुनना, देखो यहाँ से मैं बोल रही हूँ जब मैं विदाउट लिमिट लूंगी तो एक्चुअली मेरी इक्वेशन क्या है, इक्वेशन चल रही है del P by del T, right, equals to delta H upon में आर टी स्क्वायर, राइट, ये चल ये चीज चल रही है और यहाँ से डेल्टा टी, राइट। अच्छा इसके नीचे पी है, एक सेकेंड, इसके नीचे पी है। आप सुनना मैम, अगर यहाँ से लिमिट नहीं लगाएंगे इंटीग्रेशन तो तो भी करना है, सुनना लिमिट नहीं है तो इसको मैं क्या लिखूंगी, तो मैं इसे बोलूंगी इसका इंटीग्रेशन होगा तो एल एन पी आएगा, राइट। जब इसका इंटीग्रेशन होगा तो डेल्टा एच अपॉन में आर तो बाहर आ जाएगा और वन अपॉन टी स्क्वायर का इंटीग्रेशन अभी अभी मैंने लिख रखा है माइनस वन अपॉन टी होता है, तो यहाँ से इसे बोल दूंगी माइनस का वन अपॉन टी और प्लस में कोई मैंने बोल दिया कॉन्स्टेंट, राइट। इस तरीके से सुनना, देखो इसको कैसे लिख सकती हूँ, तो मैंने लिखा L N P is equals to minus of delta H vaporization upon में आर, ये हो गया वन अपॉन टी, राइट, और प्लस में कांस्टेंट। इस तरीके से मैंने ये चीज़ बोली कि ये जो रिजल्टेंट निकल के आपके पास में आया एक्चुअली ये क्या है, ये भी आपकी clausius clapeyron equation है, इंटीग्रेटेड फॉर्म ही है आपकी क्लॉश आपकी clapeyron equation का, लेकिन ये विदाउट लिमिट है। अब इसका सिग्निफिकेंस क्या है, यहाँ से क्या चीज़ पूछी थी वो समझना। यहाँ से ना आप में आपसे एक्चुअली एक ग्राफ पूछा गया था, आपसे एक्चुअली एक ग्राफ पूछा गया था जिसका स्लोप आपसे कुछ पूछ रखा था, that graph was between L N P versus one upon T, right, इनके बीच में, मतलब इसके बीच में और वन अपॉन टी के बीच में आपसे वो ग्राफ ड्रॉ करवाया हुआ था और आपसे स्लोप वगैरह की वैल्यू वहां से पूछी गई थी, ठीक है, ठीक है। चलिए इसको एक बार मैं ग्राफ ड्रॉ करती हूँ, पीछे समझना। देखो यहाँ मैं इसको बोलती हूँ, अगर ये आपसे इस तरीके से ड्रॉ होगा, सुनना देखो, अगर ये आपसे इस तरीके से ड्रॉ करवाया होगा तो देखना कैसे होगा, ये कुछ इस तरीके से आप आपसे पूछा गया होगा, समझना। देखो इसको मैंने इस तरीके से ग्राफ लिया, ठीक है, सुनना, मैंने बोला यहाँ से एल एन पी लिखा मैंने, ठीक है, यहाँ पे मैंने वन अपॉन टी लिखा। एक बार के लिए ना इक्वेशन लिखते हैं, इक्वेशन थी क्या, तो हमने देखा मैम इक्वेशन है L N P is equals to minus of is equals to minus of delta H vaporization upon में आर, ये चीज़ आ रही थी, इंटू में वन अपॉन टी है मैम और प्लस में सी है। बताइए यही इक्वेशन थी ना, बोलिए भाई यही इक्वेशन थी, इस तरीके से थी। आप समझना देखो मैम, जब ग्राफ आपने इनके बीच में ले रखा है तो आप इसे y बोल सकते हैं, ठीक है। इस पूरे को मैम m बोल सकते हैं कि स्लोप, और इसको मैम जिसके बीच में ग्राफ है इसे x बोल सकते हैं। तो मैं क्या बोल सकती हूँ कि जब आप y equals to m x plus c की तरह से लिखते हैं और आप बोलते हैं y that is L N P के बीच में ग्राफ है, वन अपॉन टी के बीच में ग्राफ है, तो स्लोप क्या आएगा, बोलेंगे नेगेटिव स्लोप आएगा और उसका मैग्नीट्यूड क्या होगा, तो डेल्टा एच वेपराइजेशन अपॉन में आर इसका क्या होगा भाई, मैग्नीट्यूड होगा। तो यहाँ से मैं एक बात बोल सकती हूँ कि जब मैं इसका यहाँ से ग्राफ बनाऊंगी तो वो कुछ मुझे इस तरीके से मिलेगा, जिसका मैग्नीट्यूड अगर कोई मेरे से पूछता है तो I can write कि मैग्नीट्यूड कितना होगा, तो बोलूंगी डेल्टा एच वेपराइजेशन अपॉन में आर, ये क्या है, तो बोलेंगे ये इसका स्लोप है। ये कैसा है, स्लोप है। और कैसा स्लोप है, तो बोलेंगे नेगेटिव स्लोप है, राइट। कैसा स्लोप है इसका, नेगेटिव स्लोप है। बताइए भाई, क्लियर है ये चीज? आप समझना, देखो इसके बाद में ये चीज हुई, इतना पोर्शन हुआ आपका किसके लिए, वेपराइजेशन के लिए। तो हमने एक बात समझ ली कि ये clausius clapeyron equation जो हमने ऐसे लिखी थी, ये चीज इजी थी आपके सबलिम इसके लिए, फर्स्ट वाले केस के लिए, that means fusion वाले केस के लिए, सिंपली ये चीजें आ गई थी, राइट। अब हमने इसको थोड़ा सा और इलेबोरेट किया तो वेपराइजेशन समझा, जहां पे ये आपकी वॉल्यूम ऑफ लिक्विड नेग्लेक्ट हो गई तो ये जाके थोड़ा सा और एक्सटेंड हो गया, और एक्सटेंड होके हमने दो बातें कर ली, that means इससे विद लिमिट या विदाउट लिमिट बातें करी, जिसमें हमने एक कंडीशन ये वाली केस और समझ लिया कि विदाउट लिमिट होगा तो इस तरीके से आपसे ग्राफ भी पूछा जा सकता है, या ग्राफ में अगर आपसे पूछते हैं तो स्लोप वगैरह की वैल्यू आप यहाँ से देख के आराम से इक्वेशन से बता सकते हैं। इतना पॉइंट क्लियर है। अब देखना क्या बचा, आपके पास में एक थर्ड केस आता है जो अभी तक रह गया, that means आपका थर्ड केस सब्लिमेशन का रह गया, राइट। थर्ड केस का रह गया तो हम बोलेंगे सब्लिमेशन के लिए ये केस रह गया कि सब्लिमेशन की बात कर लेते हैं, सब्लिमेशन होगा तो क्या होगा, सुनना देखो, जब सब्लिमेशन हो रहा है तो आप कहाँ से कहाँ जा रहे हैं, आप बोलेंगे मैम हम सॉलिड से डायरेक्टली गैस की ओर जा रहे हैं, कि सॉलिड से गैस का फेज ट्रांजिशन, राइट। सुनना देखो, तो मैम यहाँ से अगर हम लिखें तो del P by del T लिख सकते हैं, delta S upon delta V बोल सकते हैं, और वेरी सिमिलरली आप यहाँ से क्या लिख सकते हैं, इसे डेल्टा एच यहाँ पे बोल सकते हैं सब्लिमेशन अपॉन में टी, और इसको लिख सकते हैं volume of gas minus with volume of solid. और मैम ये बात हम आराम से देख सकते हैं कि जो आपकी गैस की वॉल्यूम होती है वो वेरी वेरी ज़्यादा होती है इन कंपैरिजन ऑफ सॉलिड, तो यहाँ से मैम सॉलिड की वॉल्यूम को आप इग्नोर कर सकते हो इन फ्रंट ऑफ गैस, बिल्कुल सही है। तो यहाँ से मैं इसको इग्नोर कर सकती हूँ, इग्नोर करके बिल्कुल सिमिलर फॉर्मेट में क्या लिख सकती हूँ भाई कि del P by del T को मैम आप लिख सकते हो डेल्टा एच सब्लिमेशन अपॉन में टी, और ये आ जाएगा मैम we gas. देखो इसके फर्दर आगे अगर मैं गई तो बिल्कुल वही वही सिमिलर चीज़ हो जाएगी जो मैंने वेपराइजेशन में करी है। तो इसके बाद बिल्कुल सिमिलरली मैं एक बात लिख सकती हूँ, जो चीज़ निकल के आएगी वो ये आएगी कि L N P two by P one will be equals to delta H vaporise delta H sublimation R, और यहाँ पे लिख सकती हूँ एल एन, यहाँ पे लिख सकती हूँ यहाँ से लिख सकती हूँ one upon T one minus में वन अपॉन टी टू। बताइए भाई, इस तरीके से लिख सकती हूँ ना। ये इक्वेशन मेरे को अलग से मेहनत करने की बिल्कुल नीड नहीं है, ये आप बिल्कुल सिमिलर फॉर्मेट में लिख सकते हैं जो आप पीछे अभी करके आए, ठीक है। जो आप अभी वेपराइजेशन के लिए आपने काम किया ना, बिल्कुल वही बिल्कुल सेम काम होगा। डिफरेंस कहाँ आएगा कि वो आपका डेल्टा एच वेपराइजेशन था तो ये आपका डेल्टा एच सब्लिमेशन हो जाएगा, बस यहाँ डिफरेंस है, राइट। सुनना देखो, तो ये क्या निकल के आया, ये हमने बोला यहाँ पे आपके पास में क्लॉशियस, यहाँ आपके पास में clausius clapeyron clapeyron equation आपके पास में निकल के आती है। किसके लिए, ये केस कौन सा है, तो सब्लिमेशन का केस है, इसके लिए आप इस तरीके से ये इक्वेशन बता सकते हैं। और सुनना देखो, ये आपके पास में ना T one minus T two चलता है, इसको T two minus T one भी आप लिख सकते हो, क्योंकि हमको जो याद रहती है ना चीज़ें वो एक्चुअली सिमिलर फॉर्मेट में याद रहती हैं। जैसे यहाँ पे पी टू और पी वन चल रहा है तो यहाँ पे भी आप टी टू और टी वन कर सकते हो, तो बस माइनस बाहर आ जाएगा, राइट। यहाँ से क्या लिख सकती हूँ कि L N P two upon में पी वन, मैं ये बोल सकती हूँ इक्वल होगा डेल्टा एच सब्लिमेशन अपॉन में आर, तो मैम आगे माइनस आ जाएगा तो इसको लिख देती हूँ minus of delta H sublimation upon में आर, और यहाँ से आ जाएगा one upon T two minus with one upon T one. बताइए इस तरीके से लिख सकती हूँ ना। ये मैंने कुछ नहीं किया, ये मैंने सिर्फ सिर्फ क्या किया भाई, माइनस को बाहर लिख दिया। क्यों किया ऐसा, T two minus T one लिखने के लिए। बताइए भाई, कर सकते हैं इस तरीके से। तो इन चीज़ों के लिए आप थोड़ा सा रेडी रहें। इन पे अगर कोई न्यूमेरिकल भी आता है, कुछ चीज़ें पूछी जाती हैं तो यहाँ से इन इक्वेशन से पूछी जाती हैं। जहाँ पे दो इक्वेशन तो बिल्कुल सेम चलती है, वेपराइजेशन और सब्लिमेशन में तो केस एकदम ठीक चलता है, एकदम सिमिलर चलता है। जो आपने वेपराइजेशन में निकाली इक्वेशन वही सब्लिमेशन की है, एक्स्ट्रा एफर्ट्स आपको नहीं करने। किसको याद रखना है तो आपको पहला वाला केस, that means fusion या मेल्टिंग वाला केस जो हमने फर्स्ट केस पढ़ा वो थोड़ा सा आपका अलग था, वेपराइजेशन और सब्लिमेशन जो केसेस थे ये थोड़े से अलग थे। तो आपको बस ये चीज़ें समझनी है, इन इक्वेशन को थोड़ा सा आपको ध्यान में रखना है। एक और बात बताती हूँ, देखना इनको रिलेट करके भी आप ध्यान में रख सकते हो। जैसे ना आप पढ़ते हो, जैसे आप काइनेटिक्स पढ़ते हो तो काइनेटिक्स में भी आप एक चीज़ पढ़ते हो, वहाँ पे ना ऐसी इक्वेशन आती है कि एल एन एल एन लिखते हो के टू अपॉन में के वन, राइट। वहाँ पे एक इक्वेशन आती है आपकी एक्टिवेशन एनर्जी को इन्वॉल्व करके, जो कुछ इसी तरीके से होती है कि टी वन माइनस का टी टू, राइट। ये भी वही इक्वेशन की तरह है, यहाँ पे एल एन तो पी टू आ गया, पी टू अपॉन में पी वन, यहाँ पे एक्टिवेशन एनर्जी की जगह डेल्टा एच आ गया अपॉन में आर, राइट। और इसी तरीके से वन अपॉन में T one minus one upon में टी टू आ गया, राइट। कुछ आप रिलेट करके जब भी चीज़ों को देखते हो ना तो चीज़ों को याद रखने में आसानी रहती है, राइट। तो रिलेट करके हमेशा मैं चीज़ें इसलिए ही बताती हूँ ताकि आप इक्वेशंस को याद कर पाओ, आपको थोड़े कम एफर्ट्स देने पड़े क्योंकि ऑलरेडी हमारे पास काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं याद रखने की, ठीक है जी। चलिए थोड़ा सा रिलेट करने की कोशिश करिए किया कीजिए ताकि आप इजीली चीज़ों को याद रख पाएँ। अब आती हूँ मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे। तो ये मेरा पहला क्वेश्चन मैंने लिया C S I R June two thousand seventeen का, जहां पे आपसे पूछा गया है कि a phase transition process is always, तो एक बात मैंने स्टार्ट में लिखी थी कि जब भी कोई फेज ट्रांजिशन हो रहा होता है तो उसमें प्रेशर और टेम्परेचर की वैल्यू आपकी कैसी रहती है, कांस्टेंट रहती है, that means fixed रहती है। तो आपसे पूछा गया था कि बताइए कौन सा, जब भी फेज ट्रांजिशन होगा तो कौन सी कंडीशन आपकी फुलफिल होगी। तो विदाउट थिंकिंग एनीथिंग आप आराम से बोल सकते हैं कि मैम आइसोथर्मल और कंडीशन रहनी चाहिए आइसोबैरिक, that means यहाँ पे लिख सकती हूँ कि कॉन्स्टेंट, यहाँ पे लिख सकती हूँ constant temperature temperature and pressure की कंडीशन रहनी चाहिए, तभी आप उसको बोल सकते हैं रिवर्सिबल फेज ट्रांजिशन। क्या बोल सकते हैं, फेज ट्रांजिशन की कंडीशन बोल सकते हैं कि मैम टेम्परेचर और प्रेशर कैसा रहना चाहिए, कांस्टेंट रहना चाहिए, that means isothermal and that means यहाँ से आइसोबैरिक कंडीशन होनी चाहिए। तो that means आपके पास में करेक्ट ऑप्शन इसका कौन सा था, डी था। बताइए भाई, कर लेंगे इस तरीके से। आगे आपको बोल रहा है आइसोकोरिक, आइसोकोरिक क्यों नहीं हो सकता, क्योंकि कभी भी फेज ट्रांजिशन होगा तो वॉल्यूम इंक्रीज या डिक्रीज हो सकती है, जो हमने देखा डेल्टा we involve है, राइट। आप आपसे नेक्स्ट पूछते हैं, इसमें आइसोकोरिक ये तो है ही, आइसोएंट्रोपिक क्यों नहीं हो सकता, क्योंकि जब भी आप कोई भी फेज ट्रांजिशन करते हैं, सपोज आप सॉलिड से लिक्विड में गए तो एंट्रोपी इंक्रीज है, आप सपोज सॉलिड से गैस में गए तो एंट्रोपी इंक्रीज है, तो वो आइसोएंट्रोपिक तो हो ही नहीं सकता क्योंकि एंट्रोपी तो इंक्रीज हो रही है या डिक्रीज हो रही है। कोई सा भी आप फेज ट्रांजिशन देखोगे, सपोज आपने कोई भी कन्वर्जन्स देखे, जैसे सॉलिड और लिक्विड कन्वर्जन देख लिया आपने, ठीक है, तो इनमें हम अच्छे से जानते हैं कि आप सॉलिड की एंट्रोपी कम रहती है, फिर लिक्विड की ज़्यादा होती है और गैस की एंट्रोपी और भी ज़्यादा होती है। तो ये आइसो एंट्रोपिक की एंट्रोपी कांस्टेंट हो जाए ये चीज़ तो हो ही नहीं रही, फेज ट्रांजिशन हो रहा है तो आपका फेज तो चेंज हो रहा है, तो ये चीज़ तो हो ही नहीं सकती, एंट्रोपी कॉन्स्टेंट हो जाए ये चीज़ तो हो ही नहीं सकती, बात ही गलत है। तो सारे ऑप्शन इस तरीके से आप कैंसिल करके आराम से टिक कर सकते थे कि D was the correct answer. इस तरीके से आपको आंसर देने होते हैं। ये आपका question C S I R June seventeen में पूछा गया था जिसका डी करेक्ट था, राइट। आती हूँ नेक्स्ट पे। एक आपसे क्वेश्चन पूछा हुआ है C S I R December दो हज़ार पंद्रह में, समझना देखो इसमें क्या पूछा है। इसको क्वेश्चन को ट्राई करने का भी आप कोशिश करना कि आप एक बार ट्राई कर सको इसे खुद से, समझना। देखो स्टार्ट करती हूँ। आपसे बोल रहे हैं कि temperature dependence of vapour pressure of solid A, temperature dependence of vapour pressure, मतलब आपसे क्या बोल रहे हैं कि डेल पी और डेल टी की बात कर रहे हैं कि प्रेशर का वेरिएशन टेम्परेचर के साथ में। सुना आगे बोल रहे हैं temperature dependence of vapour pressure of solid A can be represented as, कैसे दिखा रहे हैं ये इसका वेरिएशन, बोल रहे हैं log P is equals to ten minus with eighteen hundred upon में टी, ठीक है, ये चीज लिखी। राइट, अब आपको सेकंड में बोला एंड that of liquid, तो ये मैं बोल सकती हूँ ये आपको वैल्यू जो दे रखी है ये सॉलिड के लिए दे रखी है, इस वेरिएशन को सॉलिड के लिए बोल सकते हैं। और नेक्स्ट में एक बात लिख सकती हूँ कि ये लॉग ऑफ पी आपको आगे दे रखा है eight minus with fourteen hundred upon में टी, और ये जो वेरिएशन है ये आपको लिक्विड के लिए दे रखा है। ये किसके लिए दे रखा है? लिक्विड के लिए दे रखा है। तो एक बात समझना, इसको मैं इक्वेशन फर्स्ट, इसको मैं इक्वेशन सेकंड बोल सकती हूँ। और एक बात ना हमें पता होती है, पहले तो चलिए इसको कंप्लीट पढ़ती हूँ। The temperature of the triple point of A is, आपसे पूछ रहे हैं ट्रिपल पॉइंट का टेम्परेचर क्या होगा। तो ट्रिपल पॉइंट का जहाँ जहाँ पे जिक्र आ गया ना, तो एक बात समझना, ट्रिपल पॉइंट पे एक बात लिखी जा सकती है कि ट्रिपल पॉइंट पे टेम्परेचर और प्रेशर कैसे हो जाते हैं भाई, फिक्स्ड हो जाते हैं। It means मैं बोल सकती हूँ टेम्परेचर एंड प्रेशर कैसे रहते हैं, कांस्टेंट रहते हैं। कैसे रहते हैं? कांस्टेंट रहते हैं। ये बातें मैं यहाँ से क्या कर सकती हूँ, बोल सकती हूँ कि टेम्परेचर प्रेशर की वैल्यू सेम रहने वाली है। अब सुनना, इसका मतलब क्या निकल सकता है कि ये जो वैल्यू आपको लॉग ऑफ प्रेशर दे रखी है सॉलिड के लिए, इसको मैं इक्वेट कर सकती हूँ लिक्विड से, क्योंकि ये वैल्यू तो कैसे रहने वाली है, कांस्टेंट रहने वाली है। अगर मैं इन्हें इक्वेट कर सकती हूँ तो देखना यहाँ से क्या लिखूंगी, इसका मतलब टेन माइनस में एटीन हंड्रेड अपॉन में T will be equals to eight minus fourteen hundred upon T, ये चीज़ बोल सकती हूँ। कुछ नहीं करना था, इनको आपको इक्वेट करके बस टी सॉल्व करना है। अगर इस प्रेशर को आप प्रेशर बोल रहे हैं, प्रेशर एट ट्रिपल पॉइंट, तो ये टेम्परेचर भी कौन सा आएगा, ट्रिपल पॉइंट का टेम्परेचर, राइट। चलिए इसे आगे लेते हैं, समझना देखो, तो यहाँ से लिख सकती हूँ टेन माइनस में eighteen hundred upon T will be equals to eight minus में फोर्टीन हंड्रेड अपॉन टी, यही चीज़ है, देख लीजिए एक बार, यही चीज़ है, बिल्कुल ठीक है। अब समझना देखो इसके बाद में यहाँ से बोल सकती हूँ टेन माइनस में eight will be equals to minus of fourteen hundred upon T and plus of eighteen hundred upon T. बताइए लिख सकते हो ना इस तरीके से, बस सिंपली आपको सॉल्व करना है। इसे बोल सकते हो two will be equals to, यहाँ से वन अपॉन टी लिख सकते हैं, इसे बोल सकते हैं ये आ जाएगा आपके पास में फोर हंड्रेड। तो मैं क्या लिख सकती हूँ, T will be equals to four hundred upon two, that means two hundred. क्या लिख सकती हूँ, टू हंड्रेड केल्विन करके मैं इसका आंसर दे सकती हूँ कि ये टेम्परेचर की वैल्यू आ जाएगी। बताइए भाई समझ में आई आपके। अब समझना देखो एक चीज़ है यहाँ से कि टेम्परेचर और प्रेशर जब आप कांस्टेंट, वो जो प्रेशर आपको वैल्यू दे रखी है यहाँ पे, ये जो आपको यहाँ पे वैल्यू दे रखी है किसकी, ये जो आपको प्रेशर की वैल्यू वेरिएशन दे रखी है किसके साथ में, टेम्परेचर के साथ में। तो एक्चुअली टेम्परेचर प्रेशर जब आप कांस्टेंट बोल रहे हो, इस प्रेशर की वैल्यू को कांस्टेंट बोल रहे हो, तभी तो आप इनको इक्वेट कर पाए। तो एक्चुअली जो टेम्परेचर निकल रहा है वो भी कौन सा है, ट्रिपल पॉइंट पे ही निकल रहा है। मैं बोलूंगी ये जो टेम्परेचर आया है एक्चुअली ये कौन सा टेम्परेचर आया है, ट्रिपल पॉइंट का टेम्परेचर आया है। यहाँ से क्या लिख सकती हूँ कि ये मेरा ट्रिपल पॉइंट का क्या है भाई, टेम्परेचर है। बताइए कर लेंगे इस तरीके से। तो इसका करेक्ट ऑप्शन, इसका करेक्ट आंसर आपके पास में टू हंड्रेड केल्विन था, ठीक है। अगर वहीं आपसे पूछ लिया जाए कि बताइए प्रेशर का क्या आंसर आएगा, प्रेशर की वैल्यू क्या आएगी, तो इस टेम्परेचर की वैल्यू को उठा के आप किसी भी इक्वेशन में पुट कर सकते हैं, चाहे आप यहाँ पुट कर दीजिए, यहाँ पुट कर दीजिए, रेस्पेक्टिव आपको यहाँ पे प्रेशर की वैल्यू मिल जाएगी कि प्रेशर ट्रिपल पॉइंट पे ये रहने वाला है। तो टेम्परेचर या प्रेशर जो भी आपसे पूछे आप इस तरीके से वहाँ पे सॉल्व उसको कर सकते हैं। ये कब होगा, जब आपको ऐसी कंडीशंस पता होंगी, ठीक है। तो इन चीज़ों के लिए आप थोड़ा सा रेडी रहिएगा। क्वेश्चन बहुत ईजी था, लेकिन बस एक छोटी सी यहाँ पे बात छुपी थी, अगर ये बात आपको पता थी तो ये इजीली सॉल्व हो जाता, ठीक है। चलिए आगे बढ़ती हूँ, अब सुनिएगा। ये बात हुई इसकी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे अगर हम आते हैं तो आपके पास में C S I R December eleven का क्वेश्चन पूछा हुआ है। देखना जरा, ये क्वेश्चन दिखते बड़े हार्ड हैं, अगर इन क्वेश्चंस को आप स्टार्ट करने जाओगे तो ये आपको काफ़ी डिफिकल्ट लगेंगे, but although they are easy, तो आपको जरूर ट्राई करना चाहिए एक बार, ठीक है। और जितना मैंने आपको पढ़ाया है डेफिनेटली उससे सॉल्व होगा, तो आपको पढ़ना चाहिए, आपको ट्राई करना चाहिए, ठीक है। चलिए समझना, देखो आगे। तो मैंने यहाँ से एक बात बोली, इस क्वेश्चन को अगर रीड करते हैं तो बोल रहे हैं for liquid to vapour equilibrium, तो यहाँ से मैंने लिया कि लिक्विड से वेपर मीन्स लिक्विड और गैस इक्विलिब्रियम है, ठीक है। आगे बोल रहे हैं of a substance del P क्या गिवन है, तो del P by del T आपको गिवन है, ये चीज, ये जो वेरिएशन है ये आपको दे रखा है is equals to eight into ten raised to power minus three bar per kelvin, right. ये आपको वैल्यू गिवन है इतनी। क्वेश्चन को ना सबसे पहले अच्छे से पढ़ा करो फिर आगे बढ़ा करो, ठीक है। तो आपको बोल रहे हैं इक्विलिब्रियम है आपका लिक्विड से गैस में, जिसके लिए D P by D T, pressure आपको बोल दिया वन बार है, यहाँ पे लिख सकती हूँ कि प्रेशर की वैल्यू वन बार बोल रखी है और टेम्परेचर की वैल्यू आपसे फोर हंड्रेड केल्विन पे बात की गई है। और आगे बोल रहे हैं ये जो वेरिएशन है, देखिएगा ये जो वेरिएशन है इसकी वैल्यू आपको बोल रखी है is equals to this value, ठीक है। आगे देखना, if the molar volume in the vapour form, that means आपसे बोल रहे हैं V gas, molar volume in the vapour form वो आपको कितनी दे रखी है, is equals to two hundred litre per mole. तो मैं बोलूंगी यहाँ से two hundred two hundred litre per mole, molar volume दे रखी है इसलिए पर मोल में है ये। आगे बोल रहे हैं volume in the liquid form is negligible, बिल्कुल सही है, पीछे भी हम यही करके आए हैं आज की क्लास में कि वॉल्यूम ऑफ लिक्विड तो नेग्लिजिबल ही होती है in comparison of volume of gas. कितनी जगह मैंने उसको नेग्लिजिबल करके हटाया है ना, तो वही चीज इन्होंने करी है। आगे बोल रहे हैं the molar volume, molar enthalpy, sorry molar enthalpy of vaporization, that means आपसे डेल्टा एच वेपराइजेशन, आपसे क्या पूछ रहे हैं, यहाँ से लिख सकती हूँ डेल्टा एच वेपराइजेशन, आपसे ये मोलर पूछा है, ये चीज आपसे क्या पूछी गई है, ये आपसे पूछी गई है कि बताइए इसकी वैल्यू क्या आएगी। जो भी वैल्यू आएगी वो पर मोल में आएगी। क्यों भाई सारी वैल्यूज पर मोल में मिलेंगी, क्योंकि ये मोलर पूछ रहा है, राइट। एक कन्वर्जन आपका कहीं लग सकता है कि one bar litre equals to hundred joule, तो ये आपको यूज करके इस क्वेश्चन को आंसर करना था भाई, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं इसे। देखिए अगर इस क्वेश्चन को स्टार्ट करूंगी तो मेरे को एक बात समझ में आ रही है कि यहाँ पे ना कहीं भी दो प्रेशर दो प्रेशर या दो टेम्परेचर इन्वॉल्व नहीं हो रहे, राइट। देखना समझना, ये छोटी छोटी सी चीजें होती हैं कि यहाँ पे कहीं भी P one P to नहीं है, यहाँ पे कहीं भी T one T to नहीं है। It means यहाँ पे इंटीग्रेटेड फॉर्म तो यूज नहीं हो रही। ये बात समझ में आ रही है कि यहाँ पे लिमिट्स को लेके बात नहीं की गई, ठीक है। तो आगे बढ़ती हूँ, फिर देखना इसको कैसे सॉल्व करूंगी।
चलिए समझना देखो, तो आपको एक बात तो बहुत क्लियर है कि आपको यहाँ पे क्लियरली एक चीज़ मेंशन है कि del P by del T का वेरिएशन। तो जैसे ये आप देखते हो आपको एक बात हिट होती है कि भाई ये clapeyron equation हो सकती है, ये clausius clapeyron नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि clausius clapeyron होती तो वहां पे आपके दो टेम्परेचर या दो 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 प्रेशर्स या फिर दो टेम्परेचर में बात की गई होती। It means आपको पी वन पी टू या टी वन टी टू में बात की की गई होती, तभी वहां पे वहां पे इंटीग्रेटेड फॉर्म यूज हो रही है। It means वहां पे बात होती clausius clapeyron की। अभी क्या है, इसको देख के ये वैल्यू जो आपको गिवन है आराम से समझ में आ रहा है कि ये सिर्फ सिर्फ clapeyron equation है, राइट। चलिए देखिएगा इसको नेक्स्ट में। तो इसको मैं कैसे लिख सकती हूँ, मैं इसको ऐसे लिख सकती हूँ कि del P by del T जो आएगा ना, एक्चुअली जो हम लिखते आ रहे हैं कि ये इक्वल होता है आपका del S by del V के, या फिर ये इक्वल होता है डेल एच बाई टी और मैम डेल्टा we के। तो अभी ना मैम एक बात क्लियर है कि ये इक्वेशन ना इन्होंने ये वाली पूछी है क्योंकि ये वाला डेटा तो हमें गिवन नहीं है, बिल्कुल सही है। आप सुनना देखो आगे, तो मैम यहाँ से लिख सकते हैं कि del P by del T और इसकी वैल्यू हमें गिवन ही है already, is equals to delta H upon में टी लिख सकती हूँ। और इस डेल we को ना मैं यहाँ से क्या लिख सकती हूँ, तो गैस माइनस लिक्विड लिख सकती हूँ, यही वाला इक्विलिब्रियम गिवन है। अब सुनना, जहाँ पे मैम इसको नेग्लिजिबल बताया हुआ है तो इसको हम हटा सकते हैं। इसके बाद में सुनिएगा मैम, इसकी वैल्यू गिवन है कि eight into ten raise to power minus three और आपको यूनिट भी गिवन है, तो यूनिट गिवन है आपके पास में देखिएगा बार पर केल्विन के क्या गिवन है आपको, तो यहाँ लिख सकती हूँ मैं, ये आपको गिवन है बार पर केल्विन में, इतना ठीक है। इनटू में मैम ये टेम्परेचर आ जाएगा और टेम्परेचर आपको कितना मेंशन है, फोर हंड्रेड केल्विन मेंशन है, is equals to आपको निकालना क्या है, तो बोला यहाँ से आपको डेल एच निकालना है और एक ये जो वॉल्यूम गैशियस बच गई एक ये भी इनटू में आ जाएगी। तो इस चीज़ को यहीं पे लिखती हूँ मैं, समझना देखो इसी के आगे लिख देती हूँ एक बार कि del P by del T ये वाली वैल्यू इनटू में ये टेम्परेचर ये वाला और इनटू में यहाँ से ये we gas आ जाएगा और ये किसके इक्वल होगा, ये आपके इस डेल्टा एच के इक्वल होगा जो आपको निकालना है यहाँ से। बताइए एकदम क्लियर है ना। इसके बाद में सुनना, तो मैम यहाँ से अल्टीमेटली हम कह सकते हैं कि इनटू में एक चीज़ यहाँ से और आ रही है, कौन सी, इनटू में मैम ये वॉल्यूम ये गैशियस भी आ रही है, we gas भी आ रही है। तो इस we gas की वैल्यू आपको गिवन है कि दो सौ लीटर्स पर मोल, कितनी गिवन है, तो यहाँ लिख सकती हूँ दो सौ लीटर पर मोल। बताइए लिख सकती हूँ ना इस तरीके से। अब जो कैंसिल हो रहा है उससे आप इसको कैंसिल कर लीजिए, that means ma'am इस केल्विन से केल्विन चीज़ कैंसिल हो रही है और अल्टीमेटली ये आ क्या रहा है, तो हम बोलेंगे यहाँ से इसको लिख सकती हूँ एट इंटू टेन की पावर माइनस थ्री और ये टू और ये टू फोर ज़ा एट हो गए और यहाँ से ये फोर जीरोज हो गए, राइट। और ये चल क्या रहा है, तो बोलेंगे बार और लीटर चल रहा है और अपॉन में ये मोल चल रहा है, पर मोल चल रहा है, राइट। हमें एक बात पता होती है कि वन बार लीटर आप लिखते हैं, वन बार लीटर जो है वो हंड्रेड जूल के इक्वल होता है, क्योंकि शुरू में ही आपको किलो जूल में आंसर कर रखा है, तो आपको पता है कि इस यूनिट को तो आपको कन्वर्ट करना ही करना पड़ेगा। बिल्कुल सही है ना। आप समझना देखो, तो यहाँ से मैं इसको एक बात लिख सकती हूँ, समझना देखो, यहाँ से मैं इसको इस तरीके से लिख सकती हूँ कि यहाँ पे मैं एक बात लिखती हूँ, समझना देखो, सुनना देखो इसके बाद में यहाँ बाद यहाँ लिख सकती हूँ डेल्टा एच इक्वल्स टू, बताइए क्या लिख सकती हूँ, एट इंटू एट, राइट, और यहाँ पे ये फोर जीरोज होंगे, राइट, ये फोर जीरोज होंगे, एक जीरो और लगाइए यहाँ पे, ये फोर जीरोज होंगे, राइट। आप समझना देखो मैम ये चीज़ इससे कैंसिल हो जाएगी तो सिर्फ एक जीरो बचेगा, it means यहाँ पे टेन बचेगा और अपॉन में कुछ नहीं है तो यहाँ से लिख सकती हूँ ये वैल्यू चल रही है बार लीटर्स पर मोल में, राइट। आप समझना मैम इस बार लीटर को हम हंड्रेड जूल से रिप्लेस कर सकते हैं, तो इसे बोल सकते हैं सिक्सटी फोर, इसे बोल सकती हूँ सिक्स, ये सिक्सटी फोर और ये जीरो, और इस बार लीटर्स को लिखूंगी तो हंड्रेड जूल हो जाएगा और ये पर मोल में चल रहा है, किसमें चल रहा है ये चीज़ आपकी पर जूल पर मोल में चल रही है। बट मैम जो आंसर्स हैं वो किलो जूल में है, राइट, तो हम इसे थाउजेंड से डिवाइड कर देते हैं। थाउजेंड से डिवाइड करने के बाद अल्टीमेटली आपके पास में sixty four kilo joule per mole answer आएगा। ये क्या आ रहा है, तो ये हमारा डेल्टा एच आ रहा है जो हमें चाहिए था। बताइए भाई क्लियर है क्या? तो सिंपली आपको ना अब आप पढ़ेंगे ना अगर कोई भी क्वेश्चन तो आपको हिट करेगा कि एक्चुअली उसने clapeyron equation यूज करी है कि Clausius Clapeyron equation use करी है, राइट। ये आइडिया कब लगता है, जब आप चीज़ों को डेप्थ में थोड़ा सा पढ़ लेते हो तो आपको समझ में आता है कि उसने अगर आपको दो प्रेशर्स दिए हैं, दो टेम्परेचर दे के बात की गई है, it means integrated form की बात की है, Clausius Clapeyron equation की बात की है। और जब आपको सिंपल आपने क्वेश्चन अगर नोटिस किया हो तो क्वेश्चन आपको सिंपल यहाँ से बोल ही रहा है कि del P by del T की बात हो रही है, तो ये तो सिंपली आपके पास में clapeyron equation थी। That means अगर आपको टिक करना है कौन सा करेक्ट है तो आप बोलेंगे डी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। That means kilo joule per mole में आपसे आंसर पूछा गया है, ये इस तरीके से आया। It means जो आपके पास में आपको डेल्टा एच निकालना था पर मोल के लिए आपसे पूछी थी मोलर एंथैल्पी, राइट। यहाँ पे आपसे नोटिस करो पूछा गया था the molar enthalpy of vaporization, तो simply you can answer it is sixty four kilo joule per mole. बताइए भाई आ जाएगा ना इस तरीके से। तो बस कुछ नहीं, आपको थोड़ा सा ध्यान देके क्वेश्चंस करने की नीड है, आराम से क्वेश्चन हो जाए। क्वेश्चन लेती हूँ, ये क्वेश्चन आपके गेट टू थाउजेंड एटीन का क्वेश्चन है, देखना समझना इसको, काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं इसमें भी समझने के लिए। देखना स्टार्ट करते हैं। ये क्वेश्चन में आपको क्या बोला हुआ है, चलिए स्टार्ट करते हैं, अच्छे से रीड करना है इससे पहले। बोल रखा है कि enthalpy of vaporization of a liquid at its boiling point. तो अगर मैं गिवन से स्टार्ट करूं कि क्या क्या गिवन है हमें, तो मैं लिखूंगी सबसे पहले आपको गिवन है T B, that means two hundred kelvin आपको दिया हुआ है, राइट। फिर बोल रहे हैं enthalpy of vaporization, that means delta H vaporization आपको बोल रखा है कितना है फिफ्टीन पॉइंट थ्री, और जो कि आपको मेंशन है किलो जूल पर मोल में, इतना ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट में बोला if the molar volume of liquid, that means यहाँ पे लिख सकती हूँ मोलर वॉल्यूम किसकी, लिक्विड की, वो मेंशन है, और आगे आपको and vapour, that means molar volume आपके पास में वेपर की मेंशन है, मतलब गैस की मेंशन है, ठीक है। देखिएगा जब आपको लिक्विड की वॉल्यूम दे रखी है वो बोल रखा है आपको हंड्रेड है, तो यहाँ लिख सकती हूँ hundred centimetre cube per mole, क्योंकि मोलर है वॉल्यूम तो पर मोल में मेंशन है। और आगे नेक्स्ट आपको दे रखा है twelve hundred centimetre cube per mole, right. ये दोनों चीजें आपको मेंशन है। आगे देखते हैं, आपसे बोल रहे हैं the respectively then the slope of, that means आपसे बोल रखा है कि del P by del T आपको ये स्लोप की वैल्यू क्या मिलेगी आपको ये बताना है, ठीक है। आपसे क्या पूछ रखा है कि del P by del T की वैल्यू क्या होगी, और वो किसमें पूछी है, किलो पास्कल पर केल्विन में पूछी गई है आपसे कि किलो पास्कल पर केल्विन में आपको आंसर करना है कि एक्चुअली इसकी वैल्यू क्या आएगी, ठीक है। आपको ये खुद से भी एक बार क्वेश्चन ट्राई करना चाहिए, ठीक है, वरना फिर मैं इसे स्टार्ट करती हूँ। देखिए चलिए नेक्स्ट मैं स्टार्ट करती हूँ, सुनना देखो। इस क्वेश्चन में सबसे पहले मुझे एक चीज समझ में आती है कि del P by del T हमें पता है किसके इक्वल होता है, तो डेल्टा एच वेपराइजेशन कह सकती हूँ अपॉन में टेम्परेचर, और यहाँ से volume of gas minus volume of liquid लिख सकती हूँ। इतना ठीक है, आपसे यही चीज पूछी गई है तो बस हमें इधर वाला ये वाला पार्ट सॉल्व करके देना है, that will be the answer respectively, ठीक है। Delta H vaporization if I see आपको कितना गिवन है, तो डेल्टा एच वेपराइजेशन आपको मेंशन है कितना है, तो आपको दे रखा है वो fifteen point three fifteen point three kilo joule per mole में आपको ये मेंशन है, ठीक है। चलिए इसको नेक्स्ट में लिखते हैं एक बार, तो यहाँ से लिखूंगी फिफ्टीन पॉइंट थ्री मुझे मेंशन है किलो जूल और पर मोल में ये चीज़ दी गई है, तो इसे मैं ऐसे लिख लेती हूँ kilo joule per mole, right. Upon में अगर टेम्परेचर देखेंगे तो टू हंड्रेड केल्विन मेंशन है। वॉल्यूम ऑफ गैस अगर मैं लिखती हूँ तो वॉल्यूम ऑफ गैस आपको कितनी दे रखी है, वो मेंशन है twelve hundred centimetre cube per mole, ठीक है। कितना मेंशन है आपको, तो ये दे रखा है आपको twelve hundred centimetre cube per mole और माइनस विद आपको दे रखा है hundred centimetre cube per mole. अब एक बात समझना, देखो जो आपको क्वेश्चन में एक हिंट भी गिवन है, जरा देखना क्वेश्चन को, आपको बोल रखा है कि metre one pascal equals to one joule per metre, right. तो एक बात समझो, it means आपको कन्वर्जन्स तो मीटर में करने ही चाहिए, कर ही लेने चाहिए ऑलरेडी, तभी आप कहीं जूल और पर मीटर क्यूब कहीं कुछ आएगा जूल पर मीटर तो उसको आप बोल पाएंगे पास्कल, राइट। तो मैं यहाँ पे एक चीज लिख देती हूँ पहले ही, one metre equals to hundred centimetres, यहाँ से one metre equals to ten raised to the power two centimetre बोल दूँ इसको, ठीक है। अब देखना यहाँ से अगर मैं वन मीटर का क्यूब कर रही हूँ तो ये ten raised to the power two का क्यूब बोल दूँ centimetre cube, that means one metre cube आपका किसके इक्वल है, ten raised to the power six centimetre cube के, मतलब वन सेंटीमीटर क्यूब को आप ten raised to power minus six metre cube लिख सकते हैं। बताइए भाई, लिख सकते हैं ना। तो यहाँ पे अल्टीमेटली मैं एक काम कर सकती हूँ कि जब इस इक्वेशन को वापस से लिखूंगी, ठीक है, तो यहाँ से मैं इसे लिख सकती हूँ one five three double zero joule per mole, right, upon में इसे लिख सकती हूँ टू हंड्रेड केल्विन, ठीक है, और इसे मैं लिख दूंगी ट्वेल्व हंड्रेड, तो सेंटीमीटर क्यूब की जगह लिख सकती हूँ ten raised to power minus six, right, और इधर भी लिख सकती हूँ minus of hundred into ten raised to power minus six. तो ये बाहर ही ले लूँ कॉमन, तो अल्टीमेटली देखना इसको मैं कैसे लिखूंगी, समझना देखो। इसके बाद मैं इसे लिख सकती हूँ twelve hundred twelve hundred minus with hundred, right, और यहाँ लिख सकती हूँ ये ट्वेल्व हंड्रेड था, ट्वेल्व थाउजेंड था, एक सेकेंड, ये आपको ट्वेल्व थाउजेंड मेंशन है, राइट। ये आपको आपके पास में यहाँ पे भी ट्वेल्व थाउजेंड मेंशन है, समझना। देखो इसके बाद में भी अगर मुझे लिखना है यहाँ ट्वेल्व थाउजेंड आएगा तो यहाँ पे भी मैं इसे ट्वेल्व थाउजेंड लिखूंगी, आप समझना। तो इसको मैं ऐसे लिखती हूँ कि twelve thousand minus with hundred और ये बाहर चलेगा ten to power minus six metre cube per mole. Per mole से एक बात समझ में आ रही है कि पर मोल से पर मोल वाली चीज़ तो कैंसिल हो जाएगी, अल्टीमेटली देखना बचेगा क्या, तो यहाँ से बच रहा है फिफ्टीन और ये टू जीरो से टू जीरो कैंसिल कर सकती हूँ, one one five three upon में ये टू आ जाएगा और यहाँ लिख सकती हूँ इसको माइनस करके इलेवन थाउजेंड, ठीक है, इतनी चीज़ टेन टू पावर सिक्स ऊपर पहुँच जाएगा ऐसे, और ये आपका चलेगा जूल और पर में मीटर क्यूब, पर मोल से पर मोल तो कैंसिल ही हो गया और ये पर केल्विन। अब सुनना देखो, आपको एग्जामिनर ने पहले ही बोला है कि जूल पर मीटर क्यूब को, यहाँ देखिएगा जूल पर मीटर क्यूब को आप क्या कह सकते हैं, पास्कल कह सकते हैं, वन पास्कल। तो अल्टीमेटली देखना यहाँ पे आके यहाँ पे आके मैं ऐसे मेंशन कर सकती हूँ कि ये किसके इक्वल आ रहा होगा, ये कुछ आपके पास में six nine five three five five four five somewhat कुछ ऐसी वैल्यू आपको मिल रही होगी, जो कि जूल पर मीटर क्यूब को क्वेश्चन में एग्जामिनर ने बोला है पास्कल बोल सकते हैं आप, और पर केल्विन चल रहा है, इतना ठीक है। लेकिन हमें किलो पास्कल में आंसर करना है तो इसे मैं थाउजेंड से डिवाइड कर सकती हूँ। अगर मैं इसे थाउजेंड से थाउजेंड से डिवाइड करूंगी तो देखना अल्टीमेटली हम इसे क्या बोल सकते हैं, सुनना देखो इसके बाद में, तो ये चल क्या रहा है, तो हम यहाँ से लिखेंगे del P by del T की वैल्यू चल रही है, राइट। तो यहाँ से बोल सकते हैं del P by del T somewhat आपके पास में थाउजेंड से डिवाइड करने के बाद sixty nine point five kilo pascal per kelvin में आंसर इसका आ रहा होगा। बोलिए भाई समझ में आई ना ये बात। तो यहाँ से आप इस तरीके से इसको बता सकते हैं भाई, ये आपका करेक्ट आंसर था। आपसे पूछा था इसकी वैल्यू क्या आएगी, गेट टू थाउजेंड एटीन में आपसे पूछा गया क्वेश्चन था, जिसका जो करेक्ट आंसर है वो actually sixty nine point five somewhat आ रहा है। बोलिए भाई समझ में आई ये चीज़ आपको, ठीक है। इसी तरीके से आपको ये क्वेश्चंस यहाँ से clausius clapeyron equation से देखने को मिलते हैं। आप लोग इसको अच्छे से समझना। जो भी आज लेक्चर में मैंने पढ़ाया है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके C S I R NET के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, सिमिलरली गेट के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, ठीक है। तो प्लीज़ इन चीज़ों को थोड़ा अच्छे से समझना वापस से, ठीक है। जैसे क्वेश्चंस कराए हैं, अप्रोच सीखना। इसी तरीके से मैं आपसे मिलती रहूंगी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को लेके। ये हमारा केमिकल थर्मोडायनेमिक्स का फोर्थ लेक्चर था, जहां पे मैंने आपसे clapeyron और clausius clapeyron equation की बात की, ठीक है। फर्दर आपसे मिलूंगी और इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ में। Till then keep watching and thank you so much.